हम अब आपके साथ क्या पढ़ने जा रहे हैं? <clears throat> हम अब आपके साथ क्या पढ़ने जा रहे हैं? वो कह रहे हैं आप बोर्ड ब्रेक में क्या करते हैं? नमन, नमन अभी तो किसानों की चर्चा हो रही थी, हर जगह वही चर्चा हो रही है, तो हमारे यहाँ पर भी जब बाहर बैठते हैं तो सबसे पहले यही चर्चा होती है। मैं एक एग्जाम्पल दिखाने वाला हूँ। ये एग्जाम्पल कहाँ से लिया हमने? <clears throat> क्या ये टेक्स्ट बुक है या आपकी मेन बुक है? ये टेक्स्ट बुक है, यानी इंड एएस का टेक्स्ट है। ये मॉड्यूल नंबर थर्ड है। ये पता चल गई बात पहले। इसमें टेक्स्ट है, किसका टेक्स्ट है? इंड एएस 28 का टेक्स्ट है कि इंड एएस 28, <clears throat> थोड़ा फोकस बना नहीं अभी तक, investments in associates and joint venture का। इसमें एक एग्जाम्पल है, ये है एग्जाम्पल, ये जा रहा है वो एग्जाम्पल, ठीक है। ये है एक एग्जाम्पल। ये एग्जाम्पल हमारे इंस्टीट्यूट ने जो अभी <clears throat> Study Material को रिवाइज किया तो ये एग्जाम्पल आपकी स्टडी में डाल दिया है। तो <clears throat> ये कोई अमेंडमेंट नहीं है, लेकिन ये एग्जाम्पल बीच में आ गया है। तो जो मेरा अब पॉइंट स्टार्ट होने जा रहा है, मैं कुछ पॉइंट तो आपको पढ़ाऊँगा जो आपको <clears throat> पहले भी पता है, और फिर उसके बाद मैं आपके साथ ये एग्जाम्पल भी कराऊँगा। ओके, यू गॉट इट। ये एग्जाम्पल क्यों कराएँगे हम, आपको पता चल गया, क्योंकि आपकी नई Study Material में उन्होंने इस एग्जाम्पल को कवर कर दिया है। <clears throat> ठीक है विशाल, तो मेरे साथ साथ हम पहले यहाँ पर कुछ पॉइंट समझेंगे। पैट भी दिया है, नम डिविडेंड भी दिया है, तो डायरेक्ट पैट लेते हैं बिफोर डिविडेंड। हाँ नमन, आप उसमें स्मार्ट वर्क करना चाहें तो कर सकते हैं। <clears throat> तो लिखें इसके अंदर <clears throat> प्रेजेंटेशन ऑफ Investment in associates in consolidated balance sheets. तो मुझे ये बताओ, कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट में हम नॉन करंट एसेट्स में, फाइनेंशियल एसेट्स में यहां पर दिखाते हैं इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स। क्या ये बात हम पहले से आपको बता चुके हैं? <clears throat> आगे लिखें, <clears throat> क्या इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट में कुछ और भी चीजें हो सकती हैं? क्या हमने कुछ और पैसा भी हो सकता है इसमें दिया हो? The answer is yes. ये हो सकता है long term loan to associates, कोई हमने लॉन्ग टर्म लोन भी दिया हुआ है एसोसिएट को भी आ सकता है। क्या हो सकता है इन्वेस्टमेंट इन प्रेफरेंस शेयर्स भी हो of associates? The answer is yes, ये भी हो सकता है, देयर इज नो प्रॉब्लम। <clears throat> आगे लिखिएगा, above items are also called net investments in associates. इनको नेट इन्वेस्टमेंट भी कहा जाता है, नेट इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स। पहले तो बताओ ये कोई कॉम्प्लेक्स बात है? अभी तक हमने कोई भी अजीब बात नहीं करी है। थर्ड नंबर <clears throat> आगे लिखें, sometimes <clears throat> when post acquisition changes are adjusted, then investment in associate, ये ऊपर वाली कौन सी इन्वेस्टमेंट हो गई? इक्विटी हो गई ना, क्योंकि मैंने प्रेफरेंस को नीचे लिखा हुआ है। Investment in associate in equity may become zero. क्या ये <clears throat> हमारे पास ये इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट जीरो भी हो सकती है? द आंसर इज यस, वो जीरो भी हो सकती है। हाँ, अनिल पूछ रहे हैं क्या लोन रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन है? है, लेकिन उसका मुझे फर्क नहीं पड़ता ना, मैं कॉन्ट्रा तो कैंसिल करता नहीं हूं, हम एसोसिएट में कॉन्ट्रा कैंसिल नहीं करते हैं, ठीक है। <clears throat> मैंने कहा ये जीरो हो सकती है। Do not make investments नेगेटिव, उन्हें नेगेटिव ना करें। अगर मान लीजिए पोस्ट एक्विजिशन में ज्यादा लॉसेस आ जाएँ तो उसको नेगेटिव करने की कोई आवश्यकता नहीं है, उनको नेगेटिव ना बनाएँ। Rather such post acquisition changes should be adjusted in <clears throat> investment in preference shares of associates. <clears throat> क्या समझ में आई बात जो मैंने लिखी है? मैंने कहा अगर इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट है तो इसे कहां तक ले जाना, जीरो तक ले जाना। वैसे ये बताओ कि ये नेगेटिव होगी क्यों, जब पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट होगा कि पोस्ट एक्विजिशन लॉस होगा? I don't know, please tell me. जब हम, ये हमारे पास इन्वेस्टमेंट नेगेटिव होगी कब? जब ये पोस्ट एक्विजिशन लॉस है। तो मैंने आपसे कहा क्या इन्वेस्टमेंट नेगेटिव हो सकती है? The answer is no, ये नेगेटिव नहीं हो सकती है, वो जीरो से नीचे नहीं आ सकती है। लेकिन अगर तुम्हारे पास लॉस ज्यादा है तो फिर वो तुम एडजस्ट कहां करोगे? तो मैंने कहा फिर तुम अपने पास investment in preference shares of associate में एडजस्ट करोगे। But this investment can also become zero, <clears throat> ये जीरो हो सकती है, not negative. ओहो, तो ये भी जीरो तक आएगी, लेकिन फिर भी उसके बाद अगर आता है <clears throat> if still post acquisition changes are to be adjusted. अब बताओ, वैसे तो कॉमन सेंस लगाओ, आप खुद भी बता सकते हो अब क्या होना चाहिए। अब मैं किसके साथ एडजस्ट करूंगा? भाई हमने पहले इक्विटी में एडजस्ट कर दिया, उसको जीरो कर दिया, फिर प्रेफरेंस को जीरो कर दिया, अब किसको जीरो कर देंगे? अब हम अपने पास लॉन्ग टर्म लोन को जीरो कर देंगे। <clears throat> Still post acquisition changes are to be adjusted, then long term loan to associates should be adjusted. This can be again zero.
but not negative. Negative ये भी नहीं हो सकता। <clears throat> तो मुझे बताओ अधिकतम क्या हो सकता है? अधिकतम क्या हो सकता है? इसका मतलब यह कि तुम्हारी सारी इन्वेस्टमेंट क्या हो जाए? जीरो हो जाए, यह अधिकतम हो सकता है। <clears throat> विशाल ने पूछा फिर भी लॉस आ जाए तो क्या करेंगे? Any further loss will be carried forward and adjusted in future. अगर कोई आएगा तो हम उसको फ्यूचर में एडजस्ट करेंगे। <clears throat> हाँ नमन, ऑर्डर यही रहेगा, सबसे पहले आप इक्विटी में लॉस एडजस्ट करेंगे, फिर प्रेफरेंस में, फिर लॉन्ग टर्म लोन में। <clears throat> ईशान, मैं आपको ये सवाल के दौरान दिखाता हूं। If you do not have investment in preference share, Manav ने पूछा अगर प्रेफरेंस शेयर ना हो तो फिर लॉन्ग टर्म लोन में आ जाएगा, और अगर लॉन्ग टर्म लोन भी ना हो, प्रेफरेंस भी ना हो, तो बात खत्म, इक्विटी जीरो हो गई, इससे आगे जा नहीं सकता। <clears throat> मुझे फटाफट से बताइए, दिखाओ भाई, इधर दिखाओ। <clears throat> लिख लिया तो मुझे बताइए। हाँ, सार्थक कह रहा कब तक कैरी होगा, कभी भी ऐसा कुछ कैरी नहीं है, अभी आपको दिखाएंगे, बिल्कुल बेकार की बात है, अब क्या करें, इंस्टीट्यूट ने ये पॉइंट, वैसे तो ये लॉजिकली पूछ डालने की जरूरत ही नहीं थी, उन्होंने उठाकर स्टडी में डाल दिया। <clears throat> मुझे फटाफट से बताएं, यहां तक लिख लिया है तो मैं आपके साथ अब आगे चलूंगा। रुक जाओ, पहले बच्चों को लिखने दो, फिर उसके बाद पीछे जाना। चलिए जी, सबने लिख लिया है और <clears throat> वापस वहां दिखा दो। चलिए जी, हाँ बिल्कुल साहब, टेक्स्ट कौन सा मॉड्यूल है? टेक्स्ट का मॉड्यूल है नमन, मॉड्यूल नंबर थर्ड। <clears throat> चलिए जी, हाँ हैप्पी बर्थडे तान्या। चलिए जी, मेरे साथ साथ मैं आपसे एक छोटे एग्जाम्पल के जरिए डिस्कशन करना चाह रहा हूं, एक छोटे एग्जाम्पल के जरिए एक डिस्कशन करना चाह रहा हूं। मान लो पी लिमिटेड ने इन्वेस्टमेंट्स खरीदी in equity of associates in preference of associate, बड़ा कर दे अमाउंट एक लाख रुपीस पचास हजार, और long term loan to associate साठ हजार। मैं आपसे ये कह रहा हूं कि आपको <clears throat> ईयर एंड पर कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स दिखानी है। तो मुझे ये बताओ नेट इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट में कितनी चीजें आएंगी हमारे पास? थर्टी फर्स्ट मार्च, ये फर्स्ट अप्रैल है, तो हमारे पास थर्टी फर्स्ट मार्च में क्या यहां पर इन्वेस्टमेंट जो आएगी इन लॉन्ग टर्म लोन भी आएगी, इन्वेस्टमेंट इन प्रेफरेंस शेयर भी आएगी और इन्वेस्टमेंट इन इक्विटी शेयर भी आएगी। बोलिए हाँ। हाँ प्रिया, एक बार मैं अपनी बात को समझाना चाहता हूं, अगर आप लिख लेंगे तो अच्छी बात है, नहीं लिखेंगे तो भी मैं आपको बाद में एक सवाल कराऊंगा, ठीक है? पर मैं अपनी बात को समझाना चाहता हूं, I need कि आप मेरी बात को समझें भी साथ साथ में। <clears throat> मान लो यहां पोस्ट एक्विजिशन में हमारा इक्विटी के लिए जो लॉस हुआ है वो हुआ है रुपीज सत्तर हजार या एक लाख सत्तर हजार। तो बताइए अब हमारा लॉस हुआ एक लाख सत्तर हजार, दिस इज लॉस। तो आप इसके दो इफेक्ट डालते थे, फटाफट से बताओ दो इफेक्ट पोस्ट एक्विजिशन के क्या क्या डालते थे? क्या आप अपने पास एक सत्तर के लॉस को अपनी अदर इक्विटी में और दूसरा इन्वेस्टमेंट में भी लिखते थे? The answer is yes, आप उसको अपने पास वहां भी लिखते थे। मैंने कहा है ये 170 का लॉस जो आप डालेंगे तो आप सबसे पहले किसके साथ एडजस्ट करेंगे? Post acquisition loss. अगर मेरे पास ये दोनों होती ही नहीं तो आप कितना लिख सकते थे लॉस? फटाफट से बताओ। अगर मेरे पास ये दोनों होते ही नहीं, सिर्फ इक्विटी होता तो आप कितना लॉस लिख सकते थे? आप अधिकतम एक लाख तक का लॉस लिख सकते थे। लेकिन चूंकि मेरे पास अब कुछ ज्यादा है तो अभी भी लिखेंगे तो एक लाख तक का ही, बट मैं कुछ और लॉस भी लिख सकता हूं। बताओ अब मैं और कितना लॉस लिख सकता हूं? मैं पचास हजार का प्रेफरेंस के साथ एडजस्ट कर दूंगा। इसका मतलब यह कि मैं पोस्ट एक्विजिशन में इस इन्वेस्टमेंट के साथ भी सेट ऑफ कर दूंगा। चलो ये बात भी खत्म।
अभी भी कुछ लॉस एडजस्ट कर सकता हूँ। बताइए कितना लॉस एडजस्ट कर सकता हूँ? मैं अब एक सत्तर था ना, तो मैं पोस्ट एक्विजिशन का लॉस बीस हजार यहाँ से एडजस्ट कर सकता हूँ। मेरे पास जो बैलेंस शीट में इन्वेस्टमेंट आएगी वो कितने की आएगी? फोर्टी थाउजेंड। और साथ में अदर इक्विटी में मैं कितना एडजस्टमेंट करूँगा? वन सेवेंटी का लॉस एडजस्ट करूँगा। I hope there is not a problem, सिवाय इसके कि आपको मैं लॉस सेटअप करना दिखा रहा हूँ कि कैसे दिखाते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं है। क्या मैं एक अगला साल भी ले सकूँ तो चलेगा? मान लेते हैं <clears throat> यहाँ पोस्ट एक्विजिशन में फर्दर लॉस हो गया, फर्दर लॉस हो गया रुपीज साठ हजार का। मुझे वैसे बताओ, अगर मैं क्यूमुलेटिव लॉस बोलूं तो क्यूमुलेटिव लॉस हो गया दो लाख तीस हजार। <clears throat> अब बताइए, आप क्यूमुलेटिव से करना चाहते हैं कि पिछले वाले में एडजस्ट करके सिखा, सिखा दूँ? दोनों में बिजनेस में कोई दिक्कत नहीं है। आप क्यूमुलेटिव से करेंगे तो मैं क्या करूँगा, ये बैलेंसेस को मैं फिर से शुरू से लिखूँगा और क्यूमुलेटिव एडजस्ट करूँगा। ऑल्टरनेटिवली अगर आप यहाँ से एडजस्ट करेंगे तो मैं सिर्फ साठ हजार एडजस्ट करूँगा, <clears throat> पहले वाले में एडजस्ट नहीं करो। ओके, तो लो भाई, मुझे फिर से बताओ, हमारे पास नेट इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट का अमाउंट अब कितना आ रहा है? तो शुरू से फिर से लिखना शुरू कर दूँगा। तो मैं पहले लिख रहा हूँ investment in long term loan rupees साठ हजार था, ये कॉस्ट मेथड पे है। इन्वेस्टमेंट इन प्रेफरेंस शेयर पचास हजार था और इन्वेस्टमेंट इन इक्विटी शेयर्स कितने का था? एक लाख का था। जब मैंने शुरुआत में बैलेंसेस लिखे हैं तो अब क्यूमुलेटिव एडजस्ट करना पड़ेगा। ओके, मुझे फटाफट से बताओ ये 230 कैसे एडजस्ट होगा? तो कोई लंबी चौड़ी प्रॉब्लम नहीं है। आप अगर मेरी बात समझ चुके होंगे तो आप कहेंगे यार ये करा ही क्यों रहे हो, सीधा बोल दिया ना इन्वेस्टमेंट नेगेटिव नहीं हो सकती, तो ये बात काफी नहीं है क्या? इन्वेस्टमेंट नेगेटिव नहीं हो सकती है, अगर आपके नेगेटिव हो जाएगी तो गलत हो जाएगी। तो मुझे फटाफट से बताओ आप कहाँ कहाँ एडजस्ट करेंगे। दो तीस एडजस्ट करना है, कहाँ कहाँ एडजस्ट करेंगे? एक लाख यहाँ एडजस्ट कर देंगे, पचास हजार यहाँ एडजस्ट कर देंगे, और यहाँ पर भी कितना एडजस्ट कर पाओगे? सिर्फ साठ हजार ही तो कर पाओगे, सिर्फ साठ ही तो कर पाओगे। तो मुझे बताओ अदर इक्विटी में आप कितना लॉस एडजस्ट कर पाओगे? सिर्फ दो लाख दस हजार का लॉस एडजस्ट कर पाओगे। मुझे बताओ किसको मैं कैरी फॉरवर्ड कर दिया? कैरी फॉरवर्ड का मतलब है जो मैं एडजस्ट नहीं कर पाया। बीस हजार को मैं एडजस्ट नहीं कर पाया, बीस हजार को मैं एडजस्ट नहीं कर पाया, कोई बात नहीं, ये कैरी फॉरवर्ड बोल दिया हमने, हमने कहा बाद में देख लेंगे इसको। <clears throat> मुझे आगे बताइए, अगले साल क्या मैं अगले साल कुछ मसाला डालूं कि नहीं डालूं?
क्या मैं अगले साल कुछ मसाला डालूं कि नहीं डालूं? <clears throat> मैंने अगले साल में आपको कुछ और पॉइंट भी बता दिए। मैंने कहा फर्दर मेरा लॉन्ग टर्म लोन में गेन हो गया बीस हजार का, प्रेफरेंस शेयर में भी गेन हो गया दस हजार का, और हमारा पोस्ट एक्विजिशन लॉस हो गया, फर्दर लॉस रुपीस पचास हजार का। आप ना कोई भी कॉम्बिनेशन बना दो, मुझे क्या दिक्कत है। मैंने इसमें नया पॉइंट ये डाल दिया, क्या ये आपकी इन्वेस्टमेंट के अंदर फेयर वैल्यू चेंज हो सकते हैं? The answer is yes, क्योंकि आपकी नॉर्मल इन्वेस्टमेंट है, इनकी फेयर वैल्यू में भी तो चेंज आ सकते हैं। तो मैंने आपको कह दिया दो चीजों में आपको गेन हो गया और साथ में आपके पास एक पोस्ट एक्विजिशन फर्दर लॉस हो गया। अब मुझे ये बताइए, अब मैं फिर से कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाना चाहता हूं, क्या क्यूमुलेटिव जैसे पहले बनाई थी वैसे बना दूं या मैं इसको ब्रॉट फॉरवर्ड करके एडजस्ट कर दूं? भाई यहां तक तो एडजस्ट कर दिया, बाकी फर्दर और एडजस्ट कर दो, क्योंकि जल्दी किसमें होगा? तो जल्दी दोस्त होगा ब्रॉट फॉरवर्ड से। तो इसका मतलब मैं ब्रॉट फॉरवर्ड से कर दूंगा तो आपको झट से पता चल जाएगा कि हाँ ठीक है, यहां तक का तो एडजस्ट कर ही दिया था। नेट इन्वेस्टमेंट कितने की है हमारे पास? लॉन्ग टर्म लोन है साठ हजार का, सॉरी नील, क्योंकि हमारा जीरो हो चुका था। प्रेफरेंस शेयर में था जीरो और इक्विटी शेयर में था जीरो। ये मैंने अपने पास इन बैलेंसेस को यहां यहां पर लिख दिया और मैं अब आगे एडजस्टमेंट्स करूंगा, ध्यान से देखिएगा। हाँ, इंक्रीमेंटल अप्रोच से चल रहे हैं। एक तो ये गेन हो गया, ये तो गेन वैसे ही आपको रिकॉर्ड करना ही था, फटाफट से बोलो हाँ, क्योंकि ये तो चेंज इन फेयर वैल्यू है भाई, आपकी इन्वेस्टमेंट में वैसे ही गेन हो गया। क्या ऐसा हो सकता है इन्वेस्टमेंट वैसे ही गेन कर जाए? बिल्कुल, इन्वेस्टमेंट वैसे ही गेन कर सकती है आपके पास। <clears throat> इसके अलावा प्रेफरेंस शेयर भी आप होल्ड करते थे, उनमें भी गेन हो गया। दो जगह तो आपको गेन हो गए और साथ में आपका एक लॉस आ गया। मुझे फटाफट से बताओ, ये जो लॉस आ गया पचास हजार का, प्लस आपका पिछला भी लॉस पड़ा हुआ है, टोटल लॉस कितना हो गया? <clears throat> आ, मैं इसको पांच हजार कर दूं क्या? फर्दर लॉस पांच हजार, मैंने फर्दर लॉस थोड़ा मसाला डालने के लिए मैंने कर दिया पांच हजार। मुझे बताओ अब आपके पास ये कैरिड फॉरवर्ड लॉस और ये लॉस, टोटल कितना लॉस हो गया? पच्चीस हजार। बताओ एडजस्ट कहां से होगा पच्चीस हजार? फटाफट से बताओ ये पच्चीस हजार कहां से एडजस्ट होगा? सबसे पहले किसमें होगा? इक्विटी में तो कुछ है ही नहीं, तो सबसे पहले कहां एडजस्ट होगा? माइनस यहां। बताओ यहां क्या एडजस्ट हो सकता है? दस हजार। और यहां कितना एडजस्ट हो सकता है? पच्चीस था ना, तो यहां हो सकता है पंद्रह हजार। बताओ कितना बैलेंस आ गया? पांच हजार, नील और नील।
मुझे तो अभी तक ये समझ में नहीं आता, इसके ऊपर हमें क्वेश्चन की कोई लॉजिक नहीं बनता है। अच्छा मुझे बताओ, अब हमारे पास अदर इक्विटी में इस बार क्या एडजस्ट हुआ? अदर इक्विटी में ये गेन हुआ, ये गेन हुआ, ये लॉस हुआ। <clears throat> तो मुझे फटाफट से बताओ कितने का अमाउंट हो गया। This is 20 और 20 10, 30 माइनस 5 25, पांच हजार रुपए का सिर्फ एडजस्ट हुआ, क्योंकि 20 का ये भी लॉस था, तो अदर इक्विटी में सिर्फ 5000 रुपए एडजस्ट हुए, ओनली 5000। अब मुझे ये बताइए <clears throat> इसके ऊपर, हाँ विशाल, इसमें कोई ये प्रैक्टिकल, मैंने वही कहा, ये कोई सवाल नहीं बनते हैं, but institute has given one practical on this. I want to solve that question, क्योंकि वो अल्टीमेटली नया क्वेश्चन आया है, तो I want to solve it. क्या आप मेरे साथ साथ एक क्वेश्चन करना चाहेंगे? <clears throat> हाँ उत्कर्ष, जितना टाइम मर्जी कैरी फॉरवर्ड होगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। हाँ नमन, इंक्रीमेंटल अप्रोच से फटाफट सवाल हो जाएंगे। आइए क्वेश्चन को देखें। <clears throat> दिखाओ जी। <clears throat> हाँ कर्णिका पूछ रहे हैं पेज नंबर क्या है। पेज नंबर है बेटा 559, लेकिन इसमें आपको सबसे पहले ये समझना है कि ये मॉड्यूल नंबर थर्ड है और ये मॉड्यूल नंबर थर्ड भी टेक्स्ट का है, और आपके पास ऐसा ही क्वेश्चन नई Study Material में भी है, वो मैं आपको होमवर्क में देख ढूंढ के दे दूंगा, वो आप होमवर्क में करेंगे। ओके, मैं आपको क्वेश्चन क्लास में इससे करा रहा हूं, बाकी होमवर्क के अंदर वो क्वेश्चन दे दूंगा निकाल करके, वो कौन सा क्वेश्चन है, तो आप ऑटोमेटिकली कर सकते हैं उसको भी, ठीक है। <clears throat> अब देखिए जरा, हम थोड़ा सा जल्दी पढ़ेंगे क्योंकि इनका 3 पेज का क्वेश्चन विद आंसर है, तो मैं आपको सीधा सीधा इसका क्वेश्चन विद आंसर डिस्कस करूंगा। Anshu, page number is 559, module number is third of text. जो हमारी किताब का टेक्स्ट है इंड एएस का, उसमें ये क्वेश्चन है। <clears throat> तो मैं अपनी बात को अब यहां पर करने जा रहा हूं, आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि ध्यान से पढ़िए। कह रहा है this example portrays a hypothetical situation illustrating how an entity investor accounts for long term interest that in substance form the part entity's net investment in associates. Applying Ind AS 109 and Ind AS 28 based on the assumptions. कहता है 109 भी लग रहा है और 28 भी लग रहा है। This, the entity applies 109 in accounting for long-term interests. The entity applies Ind AS 28 to its net investment in associate, which includes long-term interests. The analysis of this example is not intended to represent the only manner in which the requirements could be applied. कहता आप उसको किसी और ढंग से भी प्रेजेंट कर सकते हो। Now come to the question.
इन्वेस्टर के पास है ऑर्डिनरी शेयर्स 40%, ठीक है, <clears throat> जिस पर आप इक्विटी मेथड लगाते हैं। साथ में है preference shares, non cumulative preference shares that form part of the net investment as per 109। चले आगे, साथ में एक लॉन्ग टर्म लोन है that forms the part of net investment that investors measures at amortised cost as per 109। ध्यान देना, अमोर्टाइज्ड कॉस्ट भी एक तरीका होता है 109 का, ये हमने आपको भी बताया नहीं है, तो हम आपको ये भी बता देंगे बीच में कैसे होता है ये। <clears throat> जिसमें आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट 5% है और वो कहता है इसके अंदर हमको इंटरेस्ट की पेमेंट टाइम पर मिलती रहती है। Long term loan is the most senior. What is most senior? मतलब ये सबसे ज्यादा सुरक्षित है in comparison to these two, ठीक है। उसके बाद वो ये अपनी कहा फालतू कह रहा है कि और ये क्रेडिट इंपेयर्ड नहीं है वगैरह, 109 की बातें मुझे नहीं चाहिए इसके अंदर। Associate does not have outstanding preference share, वो कहता है ये भी हमारे को कुछ नहीं करना है, बाकी आगे कोई ऑब्लिगेशंस नहीं है वगैरह वगैरह। असल में क्या है कि उन्होंने ये तीन बातें लिखी और उसके बाद this table summarises the carrying amount at the end of each year. अब उन्होंने कुछ टेबल दिया है, मैं अगले पेज पर ले जा रहा हूं आपको। आ, अनमोल सीनियर का मतलब है मोस्ट सिक्योर अमंग दीज, यानी कि इनमें से ये सिक्योर है। ओके, वैसे ये आपको पता ही था, बचपन से पता है कि लॉन्ग टर्म लोन ज्यादा सिक्योर होगा प्रेफरेंस शेयर्स के मुकाबले, प्रेफरेंस शेयर्स ज्यादा सिक्योर होंगे इक्विटी के मुकाबले। <clears throat> लो आप ध्यान से देखिएगा, वो हमें कह रहा है at the end of year one P applying Ind AS 109, ये पी शेयर्स हैं, प्रेफरेंस शेयर्स हैं, तो प्रेफरेंस शेयर्स में इसकी वैल्यू कितनी हो गई है 110। तो इसने क्या आपको पहले इसकी वैल्यू बताई थी कि इसकी वैल्यू कितनी है? <clears throat> अच्छा, एक लाइन हमने यहां पढ़ी नहीं है, उसमें लिखा हुआ है, कहता है ऑर्डिनरी शेयर्स में इन्वेस्टमेंट कितनी है 200, प्रेफरेंस शेयर में कितनी है 100 और लॉन्ग टर्म लोन में कितनी है 100। याद रहेगी आपको, 200, 100 और 100, यही उसकी कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट है। ओके, ईयर वन में प्रेफरेंस शेयर की वैल्यू में <clears throat> ये उसकी फेयर वैल्यू है। Long term loan amortised cost 109 का ही है, लेकिन उसकी वैल्यू बता रहा है 90 है। प्रॉफिट लॉस ऑफ एसोसिएट हमारा 50 है। ऐसे ही उसने हर साल का कितने वर्षों का सवाल दे दिया, 7 वर्षों का सवाल दे दिया। कहता है 7 वर्षों का ये डेटा है। <clears throat> क्या मैं आपको इस सवाल के अंदर, अब इन्होंने जैसे किया है मैं उनका तरीका फॉलो नहीं करना चाहता, क्या मैं आपको अपने तरीके से इसे करा दूं? <clears throat> नमन, अमोर्टाइज्ड कॉस्ट एक मेथड होता है जिसके अंदर हम लोग अपने पास ना एक, आईआरआर के हिसाब से कैलकुलेशंस करते हैं इफेक्टिव रेट के इंटरेस्ट से। तो आपको अभी उसके अंदर मैंने इफेक्टिव रेट का बारे में नहीं बताया हुआ, लेकिन आप इससे अपना काम चला सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं आएगी। <clears throat> तो आइए मेरे साथ साथ, this is illustration in Ind AS 28 text, page number 559। आप इंड एएस का टेक्स्ट देख लो, उसके अंदर लास्ट में मिल जाएगा। <clears throat> एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात। मुझे ये बताओ, आपने जो इन्वेस्टमेंट्स खरीदी हैं, सबसे पहले long term loan, preference share, ordinary share, वो कितनी कितनी खरीदी है, ध्यान से बताओ। तो उसने ऑर्डिनरी शेयर में 40% आपका है ऑर्डिनरी शेयर, तो आपने ये खरीदी है, यहाँ लिखा है ये 200 रुपए की खरीदी है, प्रेफरेंस शेयर 100 रुपीज के खरीदे हैं और लॉन्ग टर्म लोन 100 रुपए के खरीदे हैं। चले आगे। अब वो आपको जो कह रहा है उसको ध्यान से सुनो। कहता है हमारे पास इसमें पोस्ट एक्विजिशन में क्या-क्या चीज है, ध्यान से सुनते जाओ। कह रहा है प्रेफरेंस शेयर की वैल्यू 110 हो गई, तो क्या प्रेफरेंस शेयर में 10 रुपए बढ़ गए? प्रेफरेंस शेयर में 10 रुपए बढ़ गए। फिर कहता है लॉन्ग टर्म लोन में 90 रुपए घट गए, लॉन्ग टर्म लोन 100 का था, 10 रुपए घट गए। और एसोसिएट का प्रॉफिट हुआ 50, तो ऑर्डिनरी शेयर्स में आपका प्रॉफिट का पोस्ट एक्विजिशन का शेयर कितना हो गया, 50 का 40%, 20। <clears throat> मुझे फटाफट से ये बता दो कि मेरे पास बैलेंस शीट में जो इन्वेस्टमेंट्स आनी चाहिए वो कितनी कितनी आनी चाहिए। आप ट्राई करेंगे पहले, मैं आपको प्रेजेंटेशन भी सिखाऊँगा, लेकिन पहले आप मुझे बताओ कि बैलेंस शीट में क्या होना चाहिए। क्या ये प्रेफरेंस शेयर इसको बढ़ा देंगे तो ये 110 हो जाएँगे? भाई ये प्रेफरेंस शेयर इसको बढ़ा देंगे 110 हो जाएँगे। लॉन्ग टर्म लोन इसे घटा देगा, ये 90 हो जाएगा। ये 20 का गेन है तो ये सीधा 220 हो जाएगा। बात खत्म, इसमें तो कोई पॉइंट ही नहीं है। आपकी नेट इन्वेस्टमेंट जो यहाँ पर थी 400, बताओ नेट इन्वेस्टमेंट यहाँ कितनी हो जाएगी? ये हो जाएगी 200 और 300, 400, 420, 420 हो जाएगी। और आप अपने पास अदर इक्विटी में कितने रुपए एडजस्ट कर देंगे? अदर इक्विटी में 20 रुपीज एडजस्ट कर देंगे। आप यहाँ से भी देख सकते हैं अदर इक्विटी में 20 रुपीज एडजस्ट हो जाएँगे। क्या मैं पहले अपनी चर्चा को पूरा कर दूँ जो मैं करना चाहता हूँ, इंस्टेड मैं उनके तरीके को ना देखकर पहले आपको बताऊँ कि कुछ भी नहीं है ये।
अगले साल की बात करो, <clears throat> कह रहा अगले साल प्रेफरेंस शेयर की वैल्यू 90 हो गई। क्या अगले साल प्रेफरेंस शेयर 20 से डाउन हो गए? अगले साल लॉन्ग टर्म लोन भी 20 के डाउन हो गए। ओ my God, 20 के ये भी डाउन हो गए। और ऑर्डिनरी शेयर्स में 200 का लॉस हुआ, क्या 200 का 40% कर दो, 80 का लॉस हो गया। मैंने ये 40% क्यों करता हूं? जब मैं एसोसिएट के लॉस की बात करता हूं तो कहता हूं उसका लॉस 40%, क्योंकि भाई वो तो इक्विटी मेथड में 40% ही लोगे ना। <clears throat> Now please tell me, जब तुम प्रेफरेंस शेयर को 20 से कम कर दोगे तो ये कितना रह जाएगा? 70, सॉरी 90। लॉन्ग टर्म लोन रह जाएगा 70, और ये 80 जब तुम इसमें एडजस्ट करोगे तो क्या 80 पूरा का पूरा इसमें एडजस्ट हो जाएगा? 220 में 80 एडजस्ट कर दो, 220 में 80 माइनस कर दो तो कितना बच गया? <clears throat> 140। बैलेंस देख लीजिए, प्लस कितना हो गया? प्लस 90 प्लस 70, तो ये हो गया 300। और हमारी अदर इक्विटी में क्या एडजस्ट हो रहा है? अदर इक्विटी में यहां 120 का लॉस एडजस्ट हो रहा है। आप आराम से सोचो, मैं आपको कोई मैथमेटिक्स नहीं बताना चाहता, मैं आपको ये कहना चाहता हूं फर्स्ट we must know कि मैं चाहता क्या हूं आपको बताना। फिर we can show in the ledger, we can generalise, we can do presentation in balance sheet. There can be only three methods. इधर you can say कि सर इसकी एंट्रियां डालकर बताओ, और you can say इसका लेजर बनाकर दिखाओ, और you can say इसको बैलेंस शीट में दिखाओ। तीन ही तो तरीके मुझे कह सकते हो, मैं तीनों बता दूंगा आपको। आगे बताइए, <clears throat> मुझे बताओ अब हमारा थर्ड ईयर में क्या हुआ? थर्ड ईयर में वो कहता है 90 का 50 हो गया, प्रेफरेंस शेयर 40 से डाउन हो गए, और लॉन्ग टर्म लोन 20 से डाउन हो गया, और ऑर्डिनरी शेयर में 500 का लॉस आ गया। तो 500 का बीस चालीस परसेंट कितना होता है? 200 का लॉस आ गया। <clears throat> हाँ, विशाल कह रहा है 120 कैसे निकाला? 120 इन दोनों का गैप निकाला ना हमने। भाई आप अपनी इन्वेस्टमेंट को 20 से बढ़ा रहे हो तो 20 का फायदा हो गया, आप अपनी इन्वेस्टमेंट को फाइनली इन्वेस्टमेंट को घटा रहे हो तो 120 का लॉस हो गया। हाँ नमन, कुछ मुश्किल नहीं है, लेकिन क्या करें, ये इरिटेट करने वाला क्वेश्चन है कि किसी बच्चे को अच्छे भले का इरिटेशन हो सकती है। It's not logically कि हम कहें कि आपका कोई दिमाग टेस्ट हो रहा है, it is how you handle the data. इतना सारा डेटा है, उसकी हैंडलिंग प्रॉब्लम है। मुझे फटाफट से बताओ, <clears throat> जब आप यहां पर प्रेफरेंस शेयर को 40 से कम करोगे तो प्रेफरेंस शेयर कितने रह जाएंगे? 50। लॉन्ग टर्म लोन को 20 से कम करोगे तो कितने रह जाएंगे? 50।
और अदर इक्विटी को जब एडजस्ट करोगे तो ये तो हो जाएगा जीरो, लेकिन यहां तो दिक्कत आ गई, 60 का लॉस और भी आ रहा है, 200 तो एडजस्ट हो ही नहीं सकता इसमें। तो बताओ अब 200 कहां का, 200 में कौन कौन जीरो होने वाला है? तो मुझे फिर से देखो, आप आराम से फिर से देखो, प्रेफरेंस शेयर 40 से गए तो प्रेफरेंस शेयर 90 के थे, 40 से गए तो कितने रह गए? 50। लॉन्ग टर्म लोन 70 के थे, 20 के गए तो कितने रह गए? 50। अब ऑर्डिनरी शेयर में 200 का लॉस हो गया तो ये कितना हो सकता है? ये तो जीरो ही हो सकता है। तो बाकी कहीं ना कहीं तो जाएगा, तो बाकी जाएगा इसमें एडजस्ट होगा, यानी कि 50। ओ my God, preference share का निपटारा हो जाएगा। फिर भी लॉस आ रहा है, फिर भी लॉस आ रहा है। अब कहां जाएगा? अब आ गया इसमें माइनस टेन। तो मुझे फटाफट से बताओ, हमारी बैलेंस शीट में फाइनली जो रिप्रेजेंट होगा वो सिर्फ 40 रिप्रेजेंट होगा, और अल्टीमेटली आपकी इक्विटी में जो लॉस आया वो कितने का आ गया? 260 का लॉस आएगा। हो क्या रहा है? कुछ नहीं, हम अपनी इन्वेस्टमेंट के अंदर एक ऑर्डर में सेटअप करा रहे हैं, लेकिन उसके अंदर ना तीन इन्वेस्टमेंट, तीनों की रिवैल्यूएशन 7 साल, ये सवाल को कॉम्प्लिकेट कर रहा है। Are you understanding the point? तीन आइटम, ठीक है ना, तीन ही तरह के गेन लॉस और 7 वर्ष, जिस वजह से आपके पास बार-बार आपके माइंड को सोचना पड़ रहा है। अगर आप यहां तक पहुंच गए तो मैं तभी अगले, अगले साल पे चलूंगा। <clears throat> मुझे फटाफट से बताइए, क्या यहां तक पहुंच गए? चलिए मुझे फटाफट से बताइए कहां तक पहुंच गए थे हम लोग? थर्ड ईयर, अब फोर्थ ईयर पे आना है। फोर्थ ईयर में वो कहता है प्रेफरेंस शेयर में फिर से लॉस हो गया, 10 का लॉस हो गया। लॉन्ग टर्म लोन पे कुछ फर्क नहीं पड़ा, और यहां 150 का लॉस हो गया। तो मुझे बताओ 150 का 60 हो गया शायद, चेक कर लेना, 60 का और लॉस आ गया। मुझे यह बताओ आपके पास <clears throat> जो प्रेफरेंस शेयर्स हैं उनमें 10 का लॉस हो गया, क्या आप 10 का लॉस यहां डाल सकते हैं? प्रेफरेंस शेयर में क्या आप 10 का लॉस डाल सकते हैं? वो तो डाल नहीं सकते क्योंकि प्रेफरेंस शेयर पहले ही जीरो है। प्रेफरेंस शेयर में कितने का लॉस है? 10 का। 10 का लॉस आपके पास पहले ही आ गया, तो आपने तो कुछ करना ही नहीं है। मुझे दूसरी बात बताइए, लॉन्ग टर्म लोन 40 का है, इसमें कोई चेंज नहीं है तो अभी भी 40 आ रहा है।
अभी भी 40 आ रहा है। मुझे बताओ ये शेयर हमारे पास जीरो थे, अभी भी जीरो आ रहे हैं, बट अभी मेरे पास अब लॉस बताओ कितना है जो एडजस्ट करने वाला बचा हुआ है। क्या 70 का लॉस आपको एडजस्ट करना है इसमें? क्योंकि आपने तो कुछ भी लॉस एडजस्ट नहीं किया, क्योंकि ना तो प्रेफरेंस का एडजस्ट किया ना आपने ऑर्डिनरी का किया। अब मुझे बताओ कितने का लॉस इसमें एडजस्ट हो सकता है। आप इसमें से 40 का लॉस ही एडजस्ट कर सकते हैं। मुझे बताओ मैं क्या आपको बताना चाहता हूं, investment can not become zero, this is the problem. और मुझे ये बताओ कितने का लॉस कैरी फॉरवर्ड कर दिया। टोटल 70 था, 70 में से 40 गया तो 30 अभी भी हमारा लॉस कैरिड फॉरवर्ड है। ये लॉस हमारा कैरिड फॉरवर्ड है। ऑपरेट, ऑर्डिनरी शेयर 60 से डिक्रीज हो रहे हैं <clears throat> और हाँ तो 60 से डिक्रीज हो रहे हैं, पर जीरो में डिक्रीज कर नहीं सकता ना मैं करने का, वो पहले ही जीरो है हमारे पास, उस जीरो में तो और कुछ कर नहीं सकता मैं। <clears throat> क्या मैं अगले साल पे जाऊं या नहीं जाऊं? This is year 1 2 3 4, अब मैं फिफ्थ ईयर पे आ रहा हूं। क्या मैं फिफ्थ ईयर पे आऊं, यस और नो? चलिए पांचवें साल पे आओ। तो पांचवें साल में उसने क्या कहा, कहता है 20 का मुझे प्रेफरेंस शेयर पे गेन हो गया, 20 का गेन हो गया पांचवें साल में। लॉन्ग टर्म लोन पर भी मुझे गेन हो गया 10 का। और मुझे ये बताओ कहां तक गए हम लोग लॉन्ग टर्म लोन के बाद, ये है पांचवां साल, तो पांचवें साल में हमारे पास यहां पर जीरो हुआ, उसमें कुछ नहीं हुआ। वैसे एक बात बताओ, <clears throat> आपकी इन्वेस्टमेंट तो चल रही है जीरो जीरो जीरो, इनमें छेड़खानी करने से पहले सोच लो कि ये जो तुम्हारे पास गेन हुआ है आपको पहले तो इसके साथ सेटअप करना है। पहले तो पिछला लॉस सेटअप करो जो तुम्हारा रह गया था, क्योंकि तुम्हारा जो पिछला ये जीरो ही चलेगा और ये 30 और ये 30 सेटअप हो गया। Now this is again zero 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 और ये भी जीरो। ये हमने सेटअप कर दिया विद द कैरी फॉरवर्ड, जो लॉस आपका कैरी फॉरवर्ड था उसके साथ हमने सेटअप कर दिया। अगर आप इसे किसी और ढंग से करना चाहें तो मैं किसी और ढंग से बता सकता हूं। अगर ये समझ नहीं आया तो मैं इसको ऐसे कर सकता हूं। पता क्या कर सकता हूं कि भाई प्रेफरेंस शेयर में 20 का गेन दिखा दूं पहले मैं, लॉन्ग टर्म लोन में मैं 10 का गेन दिखा दूं, फिर मैं उसके बाद ये कह दूं कि साहब ये 20 भी एडजस्ट होगा और ये 10 भी एडजस्ट होगा और ये फिर जीरो कर दूं। बात एक ही है, जैसे मर्जी समझो। हाँ प्रशांत बेटा मैं क्या कर सकता हूं, ये नया क्वेश्चन है, हमारी किताब में नहीं है, मैं या तो इसको छुड़वा दूं, मैं कैसे छुड़वा दूं, Study Material में डाला है तो करना पड़ेगा ना, ये नया क्वेश्चन है ये। <clears throat> ज़ीरो ज़ीरो। अब मुझे फटाफट से ये बताओ, यहाँ चालीस का लॉस, यहाँ ज़ीरो। अगले साल पे आ जाओ। अब मुझे ये बताइए सिक्स्थ ईयर में क्या हुआ? सिक्स्थ ईयर में ट्वेंटी का गेन हुआ। सिक्स्थ ईयर में दस का लॉन्ग टर्म लोन पर भी गेन हुआ। और सिक्स्थ ईयर में आपके पास पोस्ट में 500 के प्रॉफिट भी आ गए। 500 का 40 परसेंट यानी 200 का प्रॉफिट आ गया। <clears throat> मुझे फटाफट से बताइए, हम तो ज़ीरो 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 पर खड़े हैं, तो पहले प्रेफरेंस शेयर को मैं बढ़ा दूँ अपने पास, पहले तो प्रेफरेंस शेयर को 20 से बढ़ा दिया, लॉन्ग टर्म लोन को भी मैंने 10 से बढ़ा दिया। अब बारी आती है कि ऑर्डिनरी शेयर्स हमारे पास 200 से बढ़ रहे हैं। रुकना, मैं अभी ऑर्डिनरी शेयर नहीं लिखा आपके पास। <clears throat> क्या सब पॉजिटिव आना शुरू हो गए हैं? कोरोना वायरस खत्म हो गया है। अब कोरोना वायरस खत्म हो गया है, सब पॉजिटिव आना शुरू हो गए हैं। अब इक्विटी को एडजस्ट मत करना, इक्विटी को एडजस्ट मत करना, कहना तू तो रुक, पहले तो वापस लॉन्ग टर्म लोन वापस जिंदा करूँगा जहाँ तक जिंदा करना चाहिए था। पहले तो वापस से मैं लॉन्ग टर्म लोन को वहाँ तक जिंदा करूँगा, मैं ये गेन सारा ऑर्डिनरी शेयर को नहीं दूँगा। पहले मैं किसको दूँगा? मैं बोलूँगा ये लॉन्ग टर्म लोन बिना बात का कितना घटा हुआ है ड्यू टू इक्विटी। बताओ, छठे साल में लॉन्ग टर्म लोन की वैल्यू हो गई है सत्तर, क्या मुझे इसे सिक्सटी बढ़ाना पड़ेगा तभी ये सेवेंटी होगा? मैंने सबसे पहले लॉन्ग टर्म लोन को बाइज्जत रिहा किया, बिना बात का जेल में चला गया था, जीरो हो गया था। मैंने कहा नहीं, सबसे पहले तेरे को बाहर निकालूँगा क्योंकि तू बिना बात का बाहर हो गया था। फिर प्रेफरेंस शेयर वाले कह रहे हैं साहब हमारा भी कुछ होगा। मैंने कहा बताओ तुम्हारी वैल्यू कितनी आ रही है। तो ये था प्रेफरेंस शेयर सिक्स्थ ईयर के एंड में, ये थे एट्टी। मैंने कहा लो तुम भी आ जाओ बाहर, तुम भी आ जाओ बाहर, ये भी बाहर आ गए। अभी भी गेन आ रहा है क्योंकि अल्टीमेटली 60 और 60 120, अभी भी गेन आ रहा है। तो मैंने कहा अब मैं अपने उस 200 के गेन का 80 का अमाउंट यहाँ पर डाल दूँगा। मुझे फटाफट से बताओ टोटल इन्वेस्टमेंट हो जाएगा 70 150, तो कितना हो जाएगा 160 230, शायद 230। कैरी फॉरवर्ड कुछ नहीं है। <clears throat> हाँ दीपांशु, प्रेफरेंस शेयर जो उसकी फेयर वैल्यू है वहाँ तक लेकर आऊँगा। <clears throat> 80 का 40 परसेंट, एट्टी का 40 परसेंट तो मैंने पहले ही कर रखा है ना, ये 200 पहले ही 40 परसेंट है। ओके कपिल, ये जो 200 लिखा है ये पहले ही 40 परसेंट है। लास्ट ईयर पे आओ, सेवेंथ ईयर पे, फटाफट से मुझे बताओ सेवेंथ ईयर में क्या हुआ। फिर से प्रेफरेंस शेयर में 30 का गेन हो गया।
लॉन्ग टर्म लोन में 20 का गेन हो गया और प्रॉफिट आ गया। बताओ कितने का ऑर्डिनरी शेयर्स पे प्रॉफिट आ गया? 200। ये 200 हमने अपना शेयर निकाला है, तो अब तो प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। उत्कर्ष कह रहा है सिक्स्थ ईयर समझ में नहीं आया। उत्कर्ष, ये लॉन्ग टर्म लोन बढ़ना चाहिए था, ब्लैक पेन से वही बढ़ाया, ये प्रेफरेंस शेयर बढ़ने चाहिए थे वही बढ़ाए, लेकिन 200 ऑर्डिनरी नहीं बढ़ाए। पहले मैंने कहा इन्वेस्टमेंट को ये दोनों जो हमने बिना बात के रिड्यूस कर रखे हैं उनको वापस ठीक करना पड़ेगा। कैसे ठीक करना पड़ेगा? अगर इनकी फेयर वैल्यू 70 और 80 सिक्स्थ ईयर के एंड में गिवन है और आप 10 और 20 लिख रहे हैं तो मुझे वापस से लाना पड़ेगा। और उत्कर्ष नहीं समझ आया तो I will again do it, do not worry. मैं आपको पहले एक बेसिक रूपरेखा बता रहा हूं, मैं अभी लेजर भी बना के दिखा दूंगा। मुझे बताओ प्रेफरेंस शेयर 30 के बढ़ जाएंगे तो कितने के हो जाएंगे? 110। लॉन्ग टर्म लोन 20 का बढ़ जाएगा तो कितना हो जाएगा? 90। और ऑर्डिनरी शेयर, क्योंकि अब तो प्रेफरेंस शेयर और उसमें कोई दिक्कत नहीं है, 200 के 200 बढ़ जाएंगे। This is 280, 480, 250। Sir आप हमें बताओ सर, ये तो बड़ा कॉम्प्लेक्स तरीका है, <clears throat> पर मैंने आपको जो बात समझानी थी आपको मेरी बात समझ में आ गई ना। How we can do it in exams? हम एग्जाम में ये तो नहीं कर सकते ना जो हमने कर दिया। सॉल्यूशन, हमने तीन लेजर बना दिए, एक लेजर बना दिया हमने preference shares, investment in preference share, एक बना दिया हमने investment in long term loan और एक बना दिया investment in equity shares of associates. A limited, A limited, ये लिखने की जरूरत नहीं है, ए लिमिटेड। हम एग्जाम में जब कर रहे हैं तो कैसे कर रहे हैं? एग्जाम में आपको इन्वेस्टमेंट का बैलेंस ही तो बताना है यार, और क्या करना है। हाँ जेरी ईयर सेवंथ में will not bring to the fair value, fair value पर ही है। लॉन्ग टर्म लोन भी फेयर वैल्यू पर है, प्रेफरेंस शेयर भी फेयर वैल्यू पर है, और इक्विटी फेयर वैल्यू पर नहीं होती, वो इक्विटी मेथड पे होती है। ओके जेरी, जल्दी से बताएं, शुरू कर दूं कि नहीं शुरू करूं? फटाफट से बताइए, क्योंकि एग्जाम में ये तो होगा नहीं ना, तो एग्जाम में क्या होगा? हमको तो एग्जाम की बात करनी है। <clears throat> मुझे ये बताओ, हमने ईयर जीरो पर ये इन्वेस्टमेंट जब खरीदी थी तो टू बैंक, मैं थोड़ा छोटा लिखूंगा क्योंकि तीनों लेजर मेरे पास बनने हैं और मैंने जगह आधा बोर्ड इस्तेमाल किया है खाली, ठीक है। वैसे आपको पता नहीं चलेगा क्योंकि ये जूम ज्यादा कर देंगे, पर मैं वैसे छोटे से बोर्ड पर लिख रहा हूं। तो मुझे बताओ, प्रेफरेंस शेयर में शायद 100 थे, To bank, long term loan भी शायद 100 था, हाँ बिल्कुल ठीक, और वाई जीरो पर इक्विटी शेयर पे 200 था। क्या यहां से वाई जीरो स्टार्ट हुआ था? जल्दी से बताइए, यस और नो। मुझे बताओ, ये 7 साल तक जाना है तो 7 साल के लिए अनुमानित जगह मैंने रख ली अपने पास। मुझे बताओ at the end of year 1, अब ना वो लाइनें देखेंगे नहीं बच्चे, उनको छोड़ के नीचे आ जाओ। और हमारे पास जो कैमरामैन है वो फिल्म इंडस्ट्री से आए हुए हैं, लेकिन वो गड़बड़ करते हैं। ईयर 1 में हमारे पास प्रेफरेंस शेयर्स पर 10 का गेन है, लॉन्ग टर्म लोन पर 10 का लॉस है, और ऑर्डिनरी शेयर्स पर 50 का 40%, 20 का गेन है। टोटल गेन और लॉस बताओ कितना है, फटाफट से बताओ। हाँ, तान्या शशि के किसी के फैमिली में डेथ हो गई, मांग गए वापस अपने गांव गए वो। 10 और 10 20 और 20, नहीं ये तो गेन लॉस और ये गेन, तो अल्टीमेट टोटल गेन है 20 का। कैरी फॉरवर्ड कुछ होगा? The answer is no, क्योंकि ये गेन है, <clears throat> कोई कैरी फॉरवर्ड नहीं होगा। This is my working note number 1, calculation of gain और लॉस कैरिड फॉरवर्ड। बताओ साहब, अब इसको मैं एडजस्ट करना चाहता हूं। ये क्वेश्चन में गिवन है, अगर आपको पता हो ये गिवन है, ये गिवन है, ये गिवन है, बस मैंने शेयर निकाला इसके अंदर। प्रेफरेंस का गेन की जनरल एंट्री क्या होगी, जल्दी से बताइए। ऊपर आ जाओ। <clears throat> प्रेफरेंस के गेन की एंट्री क्या होगी? प्रेफरेंस में 10 का गेन दिखाना है तो वाई वन पर क्या लिख देंगे, 2। जो भी फेयर वैल्यू में चेंज था हमने वो एडजस्ट कर दिया पी एंड एल। टोटल मत लगाओ। लॉन्ग टर्म लॉस 10 का है, यहां लिखो बाय पी एंड एल 10, और ऑर्डिनरी शेयर्स में 20 का गेन है, टू पी एंड एल 20। पहला साल खत्म। अच्छा, अगर मैं आपको जनरल एंट्री पूछूं तो क्या मुझे एंट्री बता सकते हो? Investment in preference share to P and L या investment in equity share to P and L. P and L account debit to investment in long term loan. तो आप नोटिस करिए, कोई भी एंट्रीज भी बोल सकता हूं। क्या मैं एंट्रीज से भी सवाल कर सकता हूं? The answer is yes, हम एंट्रीज से भी कर सकते हैं।
बैलेंस सीडी बता दो, पहले साल के अंदर 110, यही जाएगा बैलेंस शीट में। बैलेंस आएगा 90, यही जाएगा बैलेंस शीट में। बैलेंस आएगा 220, यही जाएगा बैलेंस शीट में। पहला साल खत्म, अगला साल शुरू। <clears throat> कुछ भी नहीं है भाई। हाँ, अंशुल कह रहे हैं 40% क्यों लिया? अंशुल, हमारा शेयर 40% है ना, हमने इस क्वेश्चन में 40% शेयर है हमारे पास, तो हम 40% ही लेंगे खाली। हम अपने पास पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट का अपना शेयर लेते थे और क्वेश्चन में उसने प्रॉफिट लॉस दिया हुआ है। मुझे बताओ अगले साल वाई टू पर, <clears throat> Y to पर हमारे पास क्या हुआ, फटाफट से बताओ। वाई टू पर हमारे पास 20 रुपए का इसमें लॉस हुआ है, 20 रुपए का इसमें लॉस हुआ है और उसमें 200 रुपए का लॉस हुआ है, यानी 80 रुपीज का लॉस हुआ है। अब मुझे इसको एडजस्ट करना है। <clears throat> टोटल वैसे कितना आ रहा है? लॉस, लॉस और लॉस, 80, 100, 120 का टोटल लॉस हुआ है। कर सकते हो एडजस्ट? ये कहां कहां पर जाएंगे? सबसे पहले बताओ क्या करोगे। पहले तो प्रेफरेंस शेयर का लॉस प्रेफरेंस शेयर में डाल दो 20, लॉन्ग टर्म लोन का लॉस लॉन्ग टर्म लोन में डाल दो 20, और इक्विटी का 80 का लॉस क्या पूरा एडजस्ट हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। तो जब सब एडजस्ट हो गया, कुछ कैरी फॉरवर्ड है ही नहीं, तो टोटल बाहर भेजो फटाफट से। 220 और 80 में से कितने बच गए हमारे पास? यहां निकाले थे हमने 140, 70, 90। क्या मैं आगे चल सकते हैं? फटाफट से मुझे बताइए, क्या हम आगे चल सकते हैं? अगर मैं आपसे कहूं इसकी जनरल एंट्रीज बनाओ तो क्या एंट्री बना सकते हो? अगर मैं कहूं एंट्री बनाओ तो एंट्री बनेगी P and L account debit to investment in preference share, P and L account debit to investment in long term loan, P and L account debit to investment in equity share. किताब में जनरल एंट्रीज डाली हुई हैं, कोई दिक्कत तो नहीं इसके अंदर? जो आप यहां लेजर में लिख रहे हो उनकी उन्होंने एंट्री डाल रखी है। अच्छा, अगर आपसे पूछे बैलेंस शीट बनाकर दिखाओ, क्या ये बैलेंस शीट ही मैंने बनाकर दिखाई हुई है? This is your balance sheet.
This is your balance sheet. तो इसका मतलब आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, बैलेंस शीट भी मांगे तो आपको मैंने बैलेंस शीट भी बता दी, लेजर भी बता दी और एंट्री भी बता दी। थर्ड ईयर पर आ जाओ और थर्ड ईयर का बैलेंस बीडी इज 90, थर्ड ईयर का बैलेंस इज 70, थर्ड ईयर का बैलेंस इज 140। और थर्ड ईयर में वाई थ्री में उसने आपको क्या बोला है? वाई थ्री में कहता है ये 40 का लॉस है, ये 20 का लॉस है और यहां 500 का लॉस है। अब मुझे फटाफट से बताओ, ये टोटल लॉस हो गया हमारे पास 200 का, तो 220, 260 का टोटल लॉस हो गया। अब ये कहां का एडजस्ट होगा? पहले तो भाई जिसका लॉस है, प्रेफरेंस का लॉस प्रेफरेंस में डाल दो बाय पी एंड एल 40, लॉन्ग टर्म लॉस यहां डाल दो बाय पी। हमारे पास अचानक इंटरनेट सिस्टम जो था वो पूरा बंद हो गया था और हमारी क्लास बीच में रुक गई थी <clears throat> और हम एक क्वेश्चन कर रहे थे। तो मुझे फटाफट से बताइए वो क्वेश्चन जो हम कर रहे थे वो आप लोगों ने उसके बाद ट्राई किया था या नहीं ट्राई किया था? हालांकि वो मैं पहले समझा चुका था, बस मैं लेजर बना के दिखा रहा था। <clears throat> तो मुझे बताइए वो क्वेश्चन कर लिया था, क्योंकि मैंने अब उसके लिए एक प्लान किया है कि वैसा ही एक और क्वेश्चन मैंने निकाल लिया है कि चलो वो अब जो था वो हो गया, फिर वैसे ही क्वेश्चन एक और निकाल लिया मैंने, तो इंस्टेड में वो आपको पूरा कराऊंगे, एक नया क्वेश्चन जो और निकाल लिया वो करवा दूं। <clears throat> अगर वो क्वेश्चन आपका हो गया था, विशाल कह रहे नया करा दो, ऋषि सब कह रहे नया ही करा दो, तो जो नया क्वेश्चन है वो Study Material से उठाया है। मैंने कहा ना दो ही क्वेश्चन थे, एक तो हमारे इंडिया में है और वही क्वेश्चन इंस्टीट्यूट ने बाद में डाल दिया। तो मैंने आज आपकी क्लास में पहले से ही Study Material खोल के रखी हुई है इंटरनेट के ऊपर, तो आपको हम पहले क्वेश्चन दिखाएंगे और फिर उसके बाद उस क्वेश्चन को पूरा करेंगे। रिया कह रहे हैं हमने देखा था, तुमको अब क्लास अब स्टार्ट हुई है, तुमने कहां से देख लिया था? दिखाओ जी। <clears throat> ये देखिए हमारे पास यहां पर ये क्वेश्चन आ गया है। आ, पीयूष कह रहे हैं जो इंटरेस्ट इनकम है उसका क्या होगा? पीयूष इंटरेस्ट इनकम बिल्कुल नॉर्मल अकाउंट प्रॉपरली चलेगी, इसका मतलब खर्चा भी बुक होगा, इनकम भी बुक होगी। ओके <clears throat> लो भाई ये <clears throat> क्वेश्चन जो हमारे पास है ये इलिस्ट्रेशन 15 आपकी नई Study Material में आया है। ओके तो ये जो क्वेश्चन है हम इसको पढ़ेंगे, और क्योंकि मेरे सामने भी यही है तो मैं आपको अपनी शक्ल नहीं दिखा पाऊंगा, यही पढ़ूंगा और मैं इस पर लिख भी नहीं पाऊंगा क्योंकि ये ऑनलाइन है। ठीक है, तो मैं इसको अपने पास साथ साथ में लिख लूंगा। आयुषी पेज नंबर जो मेरे को यहां दिख रहा है वो दिख रहा है पेज नंबर 21 बाय 29। ठीक है, ये मॉड्यूल कौन सा है? ये मॉड्यूल है इंस्टीट्यूट का, ठीक है, ये हमारा मॉड्यूल नहीं है, इंस्टीट्यूट का मॉड्यूल है। और इसको ढूंढना पड़ेगा तो फिर पीछे जाएँगे तो फिर वही हमारा खराब हो जाएगा सिस्टम ना। तो आप देख लीजिए ये इंड एस 28 में होगा, इंड एस 28। तो आप जहाँ कंसोलिडेशन ऑफ अकाउंट्स है सीए इंस्टीट्यूट में, उसके अंदर आपके पास मॉड्यूल नंबर 4 बोल रहे हैं रिया, मॉड्यूल नंबर 4। चलिए शुरू कर दूँ क्या मैं क्वेश्चन? हाँ जी,
हो जाएगा ट्राईपॉड, हो जाएगा ट्राईपॉड।
नहीं मैं यहीं से चला लूँगा, देख लूँगा मैं सामने से।
तो माउस आपके पास, माउस आपका है,
अरे मैं अभी कर लूँ, मेरे को कुछ करना ही नहीं है ना ऊपर ना नीचे। <laughs> तुम थोड़ा सा बाद में जब कहूँगा तो ऊपर कर देना, ठीक है।
माउस दे दो मुझे।
हाँ जी, देखिए जरा, an entity has following types of interest in associate. तो मैं साथ साथ में लिख भी रहा हूँ, this is illustration number 15 of Ind AS 28 in new ICAI material. ये नया क्वेश्चन ऐड हुआ है और मैंने सोर्स बता दिया कहाँ से कॉपी किया इन्होंने। An entity has following three types of interest in associates. तो किसी कंपनी के पास इक्विटी शेयर्स हैं, 25% of equity shares to which equity method accounting is applied. तो भाई इसका मतलब वो क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि हमारे पास 25% तो किसी कंपनी के इक्विटी शेयर्स है। दूसरा पढ़िए, preference shares, non-cumulative preference shares that form part of net investment in associates, such preference shares are measured at fair value as per Ind AS 109. तो उसके पास कोई प्रेफरेंस शेयर्स भी है जिनको वो एट फेयर वैल्यू मेजर करता है और वो कहता है ये हमारे पास ये भी नेट इन्वेस्टमेंट है। Long term loan carrying interest of 10% per annum, ये 10% का कोई लोन भी है, लॉन्ग टर्म लोन जिसका रेट ऑफ इंटरेस्ट है 10%। The interest income is received at the end of each year. The long-term loan is accounted as per amortized cost of Ind AS 109. This loan is also forming part of the net investment. तो ये तीनों को वो बोलता है ये नेट इन्वेस्टमेंट है हमारी इन एसोसिएट्स, और वो हमें कह रहा है लॉन्ग टर्म लोन पर हमको हर साल इंटरेस्ट की इनकम भी होती है। आगे वो क्या कह रहा है, At the start of year 1, the carrying value of each of the above interest is as follows. Equity shares 10 lakh. फिर वो कहता है preference share rupees 5 lakh.
और long term loan rupees 3 lakhs, long term loan rupees 3 lakh. Following table summarizes the changes in the fair value of preference shares as per 109, impairment loss on long-term loan and the entity's share in profit and loss of associate. ध्यान से पढ़कर बताना ये क्या लिखा है। एंटिटीज शेयर निकाल कर दिया वो उसने कि आपको ये टोटल एसोसिएट का प्रॉफिट लॉस दिया है। पढ़ो आराम से। वो कहता है the following table summarizes the changes in the fair value of preference shares as per 109, impairment loss on long term loan as per 109 and entities share. इसका मतलब क्या ये पहले से ही 25% कर रखा है? The answer is yes. नीचे कर दो थोड़ा सा, और, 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 ब-, बस, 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 बस। ईयर 1 2 3 4 5 में <clears throat> मैं भी यहां लिख लेता हूं, ईयर 1 2 3 4 5 में हमारे पास जो प्रेफरेंस शेयर्स हैं, जो प्रेफरेंस शेयर्स हैं, प्रेफरेंस शेयर्स के अंदर <clears throat> हमारे पास 5 लाख का तो बैलेंस था, लेकिन 1 2 3 4 और 5 वर्ष में क्या क्या हुआ? माइनस पचास, माइनस पचास, एक लाख पचास तीस, एक लाख पचास और तीस के फेयर वैल्यू चेंजेस हुए। अच्छा, फिर जो आपका लॉन्ग टर्म लोन था, लॉन्ग टर्म लोन कितने का था? लॉन्ग टर्म लोन था हमारे पास 3 लाख का। इसमें चेंजेस क्या हुए? पहली बार माइनस पचास, फिर हुआ है थर्ड ईयर में प्लस पचास, और इसके अलावा कोई चेंज नहीं हुआ। और फिर है एंटिटीज शेयर जो हमने इक्विटी होल्ड कर रखी है 10 लाख की, उसके अंदर क्या चेंज हुआ? उसके अंदर वो कह रहा है पहले हुआ 16 लाख का लॉस, फिर हुआ 2 लाख का लॉस, फिर हुआ नील, फिर हुआ 10 लाख और 10 लाख का प्रॉफिट, 10 लाख और 10 लाख का profit. Throughout year 1 to 5, there was no objective evidence of impairment in the net investment in associate. The entity does not have any legal or constructive obligation to share losses of the associate beyond its interest in associate. ये ऐसा ही होता है, हमारे पास जो हमारी ऑब्लिगेशन होती है अपने इंटरेस्ट तक की होती है। फिर मुझे बताओ, based on the above determine the closing balance of the each of the above interest at the end of each year. उसने क्या मांगा है? उसने आपसे क्या जर्नल मांगा है, या लेजर मांगा है या बैलेंस शीट के अंदर कितनी वैल्यू आएगी वो मांगा है। फटाफट से बताओ उसने आपसे क्या मांगा है। Based on the above determine the closing balance of each of the above interest at the end of each year. Okay? <clears throat> Nikhil कह रहे हैं ये कौन सा टॉपिक चल रहा है? निखिल वही टॉपिक चल रहा है जो हमारी पिछली क्लास के एंड में था, जब क्लास अचानक क्रैश कर गई थी। <clears throat> चलो दिखाओ जी, मैंने आपके साथ क्वेश्चन को थोड़ा शॉर्ट में लिख भी दिया है क्योंकि मेरे पास, मुझे दिखा दीजिए, तो मैंने साथ में ही क्वेश्चन शॉर्ट में भी लिख दिया है, कोई दिक्कत तो नहीं इसके अंदर? इससे आसान हो गया ना, अब हमें किताब देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आपको आवश्यकता पड़ेगी तो आप देख लीजिएगा। ट्यूशन के लिए हमें क्या करना चाहिए? अगर वो हमसे बैलेंस शीट वैल्यूज मांग रहा है तो साहब एक बात तो पक्की है कि हमको वर्किंग नोट में सबसे पहले क्या बना लेना चाहिए, लेजर्स फॉर नेट इन्वेस्टमेंट। तीन लेजर बना लीजिए। <clears throat> तो दिस इज योर, सबसे पहला कौन सा अकाउंट है, नेट इन्वेस्टमेंट प्रेफरेंस शेयर्स, फिर net investment long term loan और net investment investment in equity. अभी कह रहे हैं आप स्क्रीन पर नहीं आ रहे, ये लो आ गया, पर मेरा करोगे क्या तुम? आ, कुछ इशू है क्या? स्क्रीन चेंज नहीं हो रही बाहर। वैसे तो हमारे यहाँ से तो सब कुछ ठीक चल रहा है। अच्छा, मैं एक बार वो देख रहे हैं दोस्त रवि,
अभी नहीं हुई है सर।
फ्रीज है क्या?
नहीं, ऑनलाइन वो वाली स्क्रीन जा रही है सर, जो आप क्वेश्चन कराएँगे।
कौन सी वाली?
हो गया सर।
हो गया। चलिए जी, <clears throat> मैंने लेजर बना दिए हैं, लेजर फॉर नेट इन्वेस्टमेंट। क्या हुआ था?
सर ऑनलाइन वही क्वेश्चन फ्रीज हो गया था।
अच्छा, फ्रीज था। हाँ, मेघा पूछ रहे हैं ये मटेरियल ICAI का मटेरियल है। हाँ जी बेटा, ICAI का मटेरियल है ये सारा ही मेघा मटेरियल ICAI का है। हम सब के सब किताब में जो छापते हैं अपना नहीं छापते हैं, उन्हीं का छापते हैं। ठीक है, शुरू कर दिया जाए। मुझे फटाफट से बताइए, अब आप लेट हो गए थे क्योंकि थोड़ा स्क्रीन फ्रीज हो गई थी, तो क्या अब हम आगे चलें? <coughs> उत्सव, चलो भाई। आयुषी कह रहे हैं प्लीज वेट, नमन ने डन, शौर्या डन, रिया, सौरभ, प्रफुल्ल। <coughs> मुझे ये बताओ, हमने अपने पास वाई जीरो पर कितनी कितनी इन्वेस्टमेंट की थी प्रेफरेंस शेयर्स में? फाइव लाख, थ्री लैक्स और टेन लाख। आप बताओ दोस्त, मेरा तो कोई मतलब ही नहीं है। आप बताओ, मेरे को आज चक्कर आ रहे हैं, डॉक्टर ने मेरे को बिल्कुल सोचने के लिए मना कर दिया है। आप बताओ अब हम क्या करेंगे। सबसे पहले साल के अंदर आप मुझे बताओ, आपके पास ये इंफॉर्मेशन दी हुई है, कह रहा प्रेफरेंस शेयर में नुकसान हुआ, लॉन्ग टर्म लोन में नुकसान हुआ, इक्विटी शेयर में नुकसान हुआ। सबसे पहले कौन सा वाला लोन आप, सबसे पहले कौन सा लॉस उठाओगे? सबसे पहले प्रेफरेंस शेयर्स का लॉस कहां पर जाएगा? प्रेफरेंस शेयर का लॉस प्रेफरेंस में डालो, बाय पी एंड एल पचास हजार। पर इसका क्लोजिंग बैलेंस मत निकालो अभी, इसका पहले क्लोजिंग बैलेंस मत निकालना, इंतजार करना। फटाफट से बताओ प्रेफरेंस शेयर्स का लॉस एडजस्ट हो गया? आराम से बताओ एडजस्ट हो गया कि नहीं हुआ? हो गया। लॉन्ग टर्म लोन का भी लॉस एडजस्ट कर दो पचास हजार, यह भी एडजस्ट हो गया। साक्षी अभी क्लास स्टार्ट हुई बेटा, आप ही का इंतजार कर रहे थे। और इक्विटी में सोलह लाख का नुकसान हो गया। मेरे बच्चे बताओ मैं सोलह लाख का नुकसान इसके साथ कैसे एडजस्ट कर सकता हूं? मैं कितना अधिकतम एडजस्ट कर सकता हूं?
दस लाख। तो मुझे यह बताओ अब क्या मुझे कुछ और भी करना होगा? जो छह लाख का लॉस है अब कौन उठाएगा? फटाफट से बताओ। <clears throat> अब, अब किसकी बारी है? अब शहीद कौन होगा? अब शहीद होगा प्रेफरेंस शेयर। तो मुझे बताओ जी क्या करें बाय फिर से इसका पी एंड एल पर यह कितना शहीद होगा? छह लाख तो यह भी नहीं हो सकता, इसके पास भी छह लाख तो है ही नहीं। कितना एडजस्ट कर सकते हो आप? साढ़े चार लाख। और बाकी ये कितना एडजस्ट हो सकता है बाय पी एंड एल? हमें छह लाख में डेढ़ लाख और चाहिए, ये डेढ़ लाख एडजस्ट हो सकता है। <clears throat> हाँ जेरी कह रहा है ये किस ऑर्डर में हम सेट ऑफ करेंगे? सबसे पहले ये नुकसान उठाएगा, सबसे ज्यादा इक्विटी नुकसान उठाएगा, फिर प्रेफरेंस और फिर loan. Liquidation order, okay Jerry, liquidation order की सबसे ज्यादा लॉस इक्विटी का, फिर प्रेफरेंस का, लास्ट में लोन का। मुझे बताइए बैलेंस सीडी इसमें कितना आ जाएगा? तो पहले साल में इसका बैलेंस सीडी तो आएगा ही नहीं, इसका बैलेंस सीडी आएगा एंड इसका बैलेंस सीडी होगा एक लाख रुपए, और इसका बैलेंस सीडी आएगा ही नहीं, इसके अंदर कुछ बचा ही नहीं है। मुझे यह बताओ, <clears throat> अगर मैं आपसे कहूँ कि मुझे बैलेंस शीट के एक्सट्रैक्ट बनाकर दो, तो आपको अपने पास यहाँ पर शो करना है बैलेंस शीट एक्सट्रैक्ट्स। तो मुझे यह बताओ, हमारे पास वाई वन पर हम अपने नॉन करंट एसेट्स में होल्डिंग कंपनी लिख रही है, पेरेंट लिख रही है, यहाँ पर लिख रही है नेट इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स। मुझे बताओ इसमें क्या लिखेगी नेट इन्वेस्टमेंट? प्रेफरेंस शेयर तो लिख नहीं सकती है, सिर्फ लिखेगी लॉन्ग टर्म लोन, एंड वो भी कितना लिखेगी? एक लाख रुपए। This is your year one, this is your year one. <clears throat> हाँ विशाल, ये बेटा हमने Study Material से क्वेश्चन लिया था, Study Material के अंदर क्वेश्चन है ये, ठीक है। <clears throat> क्या मैं आगे चल सकता हूँ? अगला साल बस यही करना है, पाँच साल और कुछ नहीं करना है। क्या मैं अगले साल पर आ जाऊँ? तो अगले साल के अंदर हम फिर से ब्लैक पेन से लिखेंगे to balance BD nil, to balance BD one lakh, to balance BD nil.
अगले साल में <clears throat> ये बैलेंस से स्टार्ट किया। मुझे बताओ अगले साल प्रेफरेंस शेयर में कितने का लॉस हो गया? बताओ भाई, प्रेफरेंस शेयर में कितने का लॉस हो गया? पचास हजार। इक्विटी शेयर में कितने का लॉस हो गया? दो लाख। टोटल लॉस कितने का हो गया? ढाई लाख। बताओ ये ढाई लाख हमको एडजस्ट करना है, क्या प्रेफरेंस में कुछ एडजस्ट करने के लिए बचा है? प्रेफरेंस में तो कुछ बचा नहीं है, इसका मतलब प्रेफरेंस का तो रुक गया। इक्विटी में कुछ बचा है? कुछ बचा ही नहीं है। तो मुझे बताओ ढाई लाख किसके साथ एडजस्ट करोगे? इसके साथ। तो ढाई लाख इसके साथ एडजस्ट कितना कर सकते हो बताओ जरा, आप इसके साथ कितना एडजस्ट कर सकते हो? ढाई लाख आपको टोटल लॉस हो गया, कितना एडजस्ट कर सकते हो? Only maximum one lakh rupees. इसके साथ ही इसका बैलेंस सीडी कितना हो गया? निल। सेकेंड ईयर भी हमारा क्लोज हो गया, सेकेंड ईयर में भी और कुछ नहीं है। मुझे ये बताओ, जब मैं आपसे बैलेंस शीट वाई टू की बनाऊँगा तो मेरे पास नॉन करंट एसेट्स में नेट इन्वेस्टमेंट जो आएगी इन एसोसिएट्स वो कितनी आएगी? निल। बल्कि इसमें हमारा कैरिड फॉरवर्ड लॉस आ रहा होगा जो हम एडजस्ट नहीं कर पाए। बताओ इस साल ढाई लाख में से कितना एडजस्ट कर पाए हो? एक लाख। तो कितना आपका लॉस अभी भी कैरी फॉरवर्ड है जो आप एडजस्ट नहीं कर पाए हो? एक लाख, एक लाख पचास हजार। चल सकते हैं आगे, मुझे फटाफट से बताइए क्या हम आगे चल सकते हैं? <clears throat> हाँ पीयूष, हम अल्टीमेटली लॉस सारा का सारा एडजस्ट करने वाले हैं इन तीनों से ही, इसी ऑर्डर में। अजय कह रहा है इंटरेस्ट ऑन लोन का क्या कर रहे हैं? इंटरेस्ट ऑन लोन बेटा हमारे लिए कहीं नेट इन्वेस्टमेंट से लेना देना नहीं है, इसका मतलब इसका इसके साथ कोई रिलेशनशिप नहीं है। और अगर आप उससे ये पूछना चाहते हैं कि इसका होगा क्या, दिस इज इनकम जो हमारी नॉर्मली रिकॉर्ड होती रहेगी। ओके हाँ राघव बस कैरिड फॉरवर्ड को इस तरह से डिस्क्लोज कर देंगे कि हम डेढ़ लाख का लॉस एडजस्ट नहीं कर पाए, लेकिन उसको नेगेटिव नहीं डाल सकते वहाँ पे। चल सकते हैं आगे। <clears throat> अर्पण कह रहा है डेढ़ लाख निकला कैसे? अर्पण टोटल कितने का लॉस था? ढाई लाख। इक्विटी और प्रेफरेंस का ढाई लाख का लॉस था, तो कौन उठाएगा? ये उठाएगा हमारे पास लॉन्ग टर्म लोन वाला, तो लॉन्ग टर्म लोन वाला उठाएगा तो एक लाख, तो बाकी डेढ़ लाख कैरिड फॉरवर्ड हो गया। आ, शिवम कह रहा है सर बैलेंस शीट मैच कैसे करेगी? आ, शिवम ये एक लाख पचास हजार हमारे पास ना इक्विटी में भी नहीं आया और इन्वेस्टमेंट से भी नहीं आया। आपको याद है ना इक्विटी मेथड में आप दो जगह डालते थे, इन्वेस्टमेंट में भी डालते थे और अदर इक्विटी में भी डालते थे। तो अगर यहाँ भी नहीं डाला वहाँ भी नहीं डाला तो balance sheet will match, there is no problem.
<clears throat> हाँ ठीक है, बच्चा कह रहा है इंटरेस्ट इनकम का बाद में नोट लिखा देना, बाद में नोट लिखा देंगे, ठीक है। <clears throat> क्या आगे चल सकता हूं? फटाफट से बताओ। ईयर थर्ड पर, ईयर थर्ड में ब्लैक पेन से आप नोटिस करिए, मैं स्टार्टिंग हमेशा ब्लैक पेन से कर रहा हूं, एडजस्टमेंट नीले पेन से कर रहा हूं। टू बैलेंस बीडी, <clears throat> तीनों नील, तीनों ही नील। क्या हम आगे चल सकते हैं? <clears throat> हाँ, प्रफुल्ल कह रहे हैं क्वेश्चन की एक बार फोटो लेनी है, वहां बंद हो गया वो। अच्छा <clears throat> तो भाई अगर मान लो अभी शौर्य बेटा, प्रफुल्ल फोटो कहां से दिखाएं बेटा, अब मेरे को भी वहां पर उन्होंने बंद कर दिया, ठीक है। चलिए इन the mean while अब मुझे ये बताइए कि हमारे पास थर्ड ईयर में क्या हुआ। बताओ भाई थर्ड ईयर में हमारे पास क्या हुआ? थर्ड ईयर में हमारे पास डेढ़ लाख का प्रॉफिट हुआ है, डेढ़ लाख का प्रॉफिट हुआ है। भाई साहब आप डेढ़ लाख का प्रॉफिट, दो तरीके हैं, कॉमन सेंस के साथ बताओ। एक तो तरीका यह है कि आप कुछ भी मत करो, कुछ भी मत करो, मौज करो। दूसरा है इस डेढ़ लाख को बुक करो और पिछले को सेटअप करो। ओके, तो मैं बुक करके सेटअप करने जा रहा हूं, I hope आपको समझ में आ जाएगा। नहीं तो कुछ बच्चे ये भी कहेंगे सर डेढ़ लाख का कैरिड फॉरवर्ड इससे एडजस्ट हो जाएगा, कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। बट मैं इसे पहले एडजस्ट कर रहा हूं। एक लाख का यहां गेन हुआ तो ये लो, एक लाख का मैंने गेन लिखा है यहां पर टू पी एंड एल। और फिर उसके बाद पचास हजार का इसमें भी गेन हुआ, मैंने कहा ये लो, ये भी लिख दिया पचास हजार का गेन। तो क्या ये मैंने करंट ईयर के गेन डाल दिए? <clears throat> अब मुझे ये बताओ डेढ़ लाख का लॉस सेटअप करना है तो ये डेढ़ लाख का लॉस किससे सेटअप होगा? सबसे पहले तो प्रेफरेंस का ही सेटअप करो और फिर बाकी बचा हुआ इसके साथ भी सेटअप करो। बाई चांस दोनों के दोनों ही डेढ़ लाख हैं, इसका मतलब आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यहां बैलेंस सीडी कितना आ जाएगा? निल। यहां भी बैलेंस सीडी कितना आ जाएगा? निल। यहां भी बैलेंस सीडी कितना आ जाएगा? निल। क्या मैं अब फिर से अगर बैलेंस शीट एक्सट्रैक्ट मांगू आपसे तो ये बताओ क्या ये कोई मुश्किल चल रहा है कि बिना बात का सवाल बन गया ये? तो बिना बात का सवाल बन गया भाई, अब क्या करें? मुझे बताओ वाई थ्री पर अगर मैं आपसे मांगू बैलेंस शीट तो वाई थ्री पर नॉन करंट एसेट्स में नेट इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट कितने की आएगी? अभी भी निल, लेकिन अब कैरिड फॉरवर्ड भी कितना आएगा? निल। अब कैरिड फॉरवर्ड भी कितना आएगा? निल। <clears throat> हाँ शुभम कह रहा है ये तो कचरा है। बेटा मैं कराना तो है ना, मैं छोड़ दूं क्या आपको?
<clears throat> आ, ये कैरिड फॉरवर्ड लॉस सेटअप किया तो पीएनएल के नीचे लिखना पड़ेगा कि ये सीडी लॉस है। नहीं नहीं, ऐसा कुछ अनमोल लिखने की जरूरत नहीं है, जैसे मैं कर रहा हूं एग्जाम में बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसे करके आने वाले हैं आप। क्या मैं चौथे साल के अंदर पहले बैलेंस बीडी लिख दूं? चौथे साल में बैलेंस बीडी निल, चौथे साल में बैलेंस बीडी निल, चौथे साल में बैलेंस बीडी निल। अब बताओ क्या होगा? <clears throat> हाँ नमन, बुक करके हटाना ज्यादा बेटर है समझने के लिए, ओके। बाकी स्मार्ट काम भी चलता है, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि उसने आपसे ये मांगा नहीं, उसने आपसे वो मांगा खाली। तो फोर्थ ईयर में मुझे बताओ, फोर्थ ईयर में प्रॉफिट हो गया तो पहले तो पचास हजार का प्रॉफिट प्रेफरेंस में बुक करो, पहले तो पचास का प्रॉफिट बुक करो, फिर उसके बाद हमारे पास इक्विटी की बारी भी आ गई। क्या मैं सारा कुछ इक्विटी में बुक कर दूं? अब रुकिए और मेरी बात सुनिए, फटाफट से मुझे बताइए, आप मेरी बात सुन रहे हैं तो मैं बात बोलूं। हमने अपना प्रेफरेंस का गेन बुक कर दिया है और अगर लोन का गेन होता वो बुक कर देता। क्या मैं इक्विटी को बढ़ा दूं तो ये दोनों रोएंगे? बताओ, प्रेफरेंस वाले और लोन वाले क्यों रोएंगे? वो कहेंगे पुराना तेरा लॉस हमने उठाया था, आज तेरा गेन आ गया तो तू हमें नहीं देगा। आ हा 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 हा, किसी ने तुम्हारी मदद की दोस्त। अब जब तुम्हारे पास पैसे आ गए हैं तो लौटाने नहीं चाहिए। What, what do you feel? तुम्हारे भीतर जो इंसान बैठा है उसका जवाब देना, फालतू बात मत बोलना। आदर्श ने कहा सर मैं इसको रिस्टोर करूंगा, बहुत अच्छे। अब मुझे ये बताओ, रिस्टोर करेंगे जब, तो ये बताओ रिस्टोर पहले लोन को करना चाहिए कि पहले प्रेफरेंस को करना चाहिए? ये दोनों में से भी हमारा लाडला कौन है? हमें पहले किसे रिस्टोर करना चाहिए? भाई जो सबसे बाद में लॉस ले रहा था वो हमारा प्रेफरेंशियल है, इसी को हम सबसे पहले रिस्टोर करेंगे। मुझे ये बताओ इसकी फेयर वैल्यू आज कितनी है? ये बताना आज ये लोन कितने का होना चाहिए? आज ये लोन तीन लाख का होना चाहिए। तीन लाख का था, फिर घट गया, फिर बढ़ गया, तो तीन लाख का होना चाहिए। आ कितने का रहा है? जीरो का। जो होना चाहिए तीन लाख का आ रहा है जीरो का। तो मुझे बताओ हम क्या करेंगे? नीले पेन से मैं इसे वापस ले आऊंगा, बोलूंगा ले जी ले अपनी जिंदगी, पांच तीन लाख का तो होना चाहिए था, हो जा तू तीन लाख का। और क्या हमारे पास दस लाख में तीन लाख एडजस्ट हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। लोन वापिस रिस्टोर हो गया है। आहा हा हा हा, लोन रिस्टोर हो गया है। अब किसकी बारी है, इक्विटी की या प्रेफरेंस की? अब किसको रिस्टोर करने वाले हैं हम लोग? अब हम प्रेफरेंस को रिस्टोर करने वाले हैं। बताओ प्रेफरेंस अगर रिस्टोर करना हो तो आज तक होना कितना चाहिए?
आज तक प्रेफरेंस होना कितना चाहिए? पांच लाख माइनस एक लाख प्लस एक लाख प्लस पचास हजार, तो कितना हो गया? साढ़े पांच लाख होना चाहिए, ठीक है ना। पांच लाख में से ये माइनस एक लाख और प्लस एक लाख तो सेटअप हो गया, प्लस पचास तो साढ़े पांच का होना चाहिए। आ कितना रहा है तुम्हारे पास? पचास तो अभी भी आ रहा है। तो रीस्टोर जब करूंगा तो बताओ कितना रीस्टोर करूंगा? पांच लाख, पांच लाख रीस्टोर करेंगे। निखिल कह रहा है हमारा तो पच्चीस परसेंट शेयर है। बेटा ये हमारा शेयर ही निकाल कर दिया हुआ है किताब में, ये पच्चीस परसेंट ही बताया हुआ है निखिल। ओके, पढ़ो क्वेश्चन में तो वहां मिल जाएगा। चलो निखिल, <clears throat> अब मुझे ये बताओ, पहले सेट ऑफ प्रेफरेंस पर प्रॉफिट पहले। राघव कह रहा है ये क्या मतलब है, पहले प्रेफरेंस को और मतलब लोन को। देखो सबसे ज्यादा हम अपने पास शिखर पर किसे मानते हैं बताओ? शिखर पर हम मानते हैं लॉन्ग टर्म लोन को, फिर प्रेफरेंस शेयर को, फिर इक्विटी को। तो सबसे पहले लॉस कौन उठाता है? सबसे पहले मोस्ट लॉस ये उठा, मोस्ट लॉस ये उठाता है, फिर उसके बाद लेस लॉस ये उठाता है और लीस्ट ये उठाता है। लेकिन जब रिकवरी होगी तो यही तो होगी ना। सबसे पहले हम इसी को, क्योंकि ये हमारा मोस्ट सीनियर है, हम सबसे पहले इसको रीस्टोर करेंगे, क्योंकि इसको हम चाहते नहीं है लॉस देना। आप नोटिस कर रहे हैं, हम लॉस नहीं देना चाहते हैं, तो रीस्टोर भी सबसे पहले इसे करेंगे। फिर नेक्स्ट रीस्टोर किसे करेंगे? इसे करेंगे, और लास्ट में रीस्टोर इसे करेंगे। इक्विटी शेयर वाले सबसे <clears throat> आखिरी में ही चलेंगे। अब मुझे ये बताइए, आ, जेरी हम बिल्कुल किसी और ढंग से भी कर सकते हैं। मुझे ये बताओ, हम अपने पास आ, ये हमने कर दिया तीन लाख रुपए और ये हमने कर दिया पांच लाख रुपए। ये करते ही पांच लाख रुपए हमारा बैलेंस सीडी कितना हो गया? साढ़े पांच लाख। मुझे ये बताइए कि हमारे पास पांच यहां एडजस्ट हो गया, तीन यहां, अभी भी कितना और गेन हुआ है? अभी भी कितना और गेन हुआ है? फटाफट से बताओ, जो अभी भी आपने एडजस्ट नहीं किया है। दस लाख का हुआ था ना, तो पांच और तीन आठ, तो बाकी दो लाख आपने यहां डाल दिया। मुझे ये बताओ, अगर मैं आपसे अब बैलेंस शीट मांगू तो क्या होगा? फटाफट से बताओ, अगर अब मैं आपसे बैलेंस शीट मांगू वाई फोर पे, नॉन करंट एसेट्स में नेट इन्वेस्टमेंट्स इन एसोसिएट्स, तो इसमें क्या क्या आएगा? इसमें हमारे पास प्रेफरेंस शेयर्स आएंगे, कितने के आएंगे? साढ़े पांच लाख। लॉन्ग टर्म लोन आएगा कितने का? तीन लाख। और इक्विटी आएगी कितने की? दो लाख। टोटल आएगा दस लाख पचास हजार।
टोटल आएगा दस लाख पचास हजार। राघव प्रेफरेंस को साढ़े चार लाख क्यों नहीं, पांच था ओपनिंग। राघव हमें वापस उसको फेयर वैल्यू पे लाना है ना, this should be the fair value. तो राघव ये फेयर वैल्यू के लिए पहले देखना पड़ेगा ना, जो यहां पांच लाख की फेयर वैल्यू थी, बढ़ता घटता बढ़ता घटता यहां साढ़े पांच लाख का होना चाहिए। तो Raghav I have to keep it साढ़े पांच लाख, पचास हजार तो आप एंट्री डाल चुके हैं तो बाकी पांच लाख की डालेंगे, तो इसका मतलब इक्विटी से गेन पांच लाख का एडजस्ट कर दिया। राघव क्या मैं आगे चल सकता हूं? <clears throat> अगला साल फिर से to balance BD, to balance BD, to balance BD. और अब हम पहुंच गए हैं लास्ट के अंदर, बिल्कुल आखिरी साल के अंदर। आखिरी में प्रेफरेंस शेयर पे तीस हजार का गेन हुआ और हमारे पास इक्विटी में, अब किसी को रिस्टोर नहीं करना है, कोई दिक्कत नहीं है। क्या मैं सीधा इक्विटी में डाल दूं दस लाख? दिस इज बारह लाख, दिस इज तीन लाख, दिस इज पांच लाख अस्सी हजार। And if I ask you कि what happens in the balance sheet, तो आप बताओ जी बैलेंस शीट में ईयर फाइव पर क्या होगी। यहां नॉन करंट एसेट्स में लिखेंगे net investment in associates, preference share लिखूंगा 580, लॉन्ग टर्म लोन लिखूंगा तीन लाख और इक्विटी लिखूंगा बारह लाख। बारह तीन पंद्रह पांच बीस लाख अस्सी हजार, ट्वेंटी लाख एटी थाउजेंड। शुभम कह रहा है क्या बैलेंस शीट में यह लिखने का कोई सीक्वेंस है? The answer is no sequence. मैं तो लेजर का ऑर्डर लिया है कि लेजर पहले प्रेफरेंस का तो, तो वही लिखा है। ओके, मुझे ये बताओ, बच्चे ने पूछा था what will happen to the interest income, तो क्या मैं उसके लिए बच्चे को एक छोटा सा यहां नोट लिखवा दूं? Note, interest income on loan will be recorded as usual in Ind AS 109. It has no relationship with balance sheet assets. और अगर आप जानना चाहते हैं कितना अमाउंट होगा तो मुझे फटाफट से बताओ। तीन लाख का <clears throat> दस परसेंट आपका इंटरेस्ट है तो तीस हजार रुपए पर एनम का आप इंटरेस्ट बुक करते रहेंगे। <coughs> तो मुझे ये बताइए क्या मैं इसको, इसका प्रिंट आउट ले लूं?
और यहाँ पर आपको गुड मॉर्निंग बोलूं क्योंकि ये पिछली क्लास के अंदर हमारे पास रुक गया था <clears throat> और हमको ये कवर करना था। नमन, आपको इसके अंदर, अम, अगर दिक्कत आएगी आप एक बार देख लेना शाम को, अब वीडियो दोबारा चलवा, चलवाना तो मुश्किल है। हाँ ऋषि, आज रिजल्ट भी आ रहा है। <clears throat> अ, प्रिया कह रहा है ये तो परसों से भी इजी निकला। तो प्रिया मुश्किल नहीं है, नयापन है और कुछ नहीं है। मेरे पास एसोसिएट समाप्त होने वाली है, तो क्या मैं कुछ छोटी-छोटी बातें करके आपके साथ एसोसिएट का समापन कर दूँ अब? फिर उसके बाद जॉइंट वेंचर की बात करनी है और ये स्टैंडर्ड हमारे समाप्त हो जाएँगे। फिर हम उसके बाद अमेलगमेशन पर चलेंगे। होपफुली एक क्लास और लगेगी, उसके बाद हम पहुँच जाएँगे अमेलगमेशन पर। <clears throat> पॉइंट नंबर बता दीजिए कौन सा आएगा। पॉइंट नंबर रिया ने कहा 38, लिखिएगा <clears throat> investments in associates when held for sale. क्या ऐसा हो सकता है कि आपकी इन्वेस्टमेंट्स हेल्ड फॉर सेल भी हो? सर ये तो मतलब स्टैंडर्ड में कितनी सारी चीजें हैं, हमें कितना ध्यान रखना पड़ेगा। बस मैं आपको एक बात की गारंटी दे सकता हूँ, आप हमारे क्लास के नोट्स करके चले जाएँ ना, तो आपको वहाँ कोई चीज बाहर से नहीं मिलेगी। ओके, इसका मतलब ये कि 100% प्रॉपरली कवर्ड कंटेंट है आपके लिए, आपको सिर्फ इतना करना है। अब ये भी ज्यादा तो लगता ही है बच्चों को कि सर ये भी बताओ, ये नया पंगा आ गया, हेल्ड फॉर सेल का क्या होगा। तो हम क्या कर सकते हैं? I am, आ, आ, एक बच्चे ने कहा है दूल्हे वाला एग्जाम्पल, हालाँकि मुझे पता नहीं चला है दूल्हे वाला एग्जाम्पल कौन सा था, बट एनीवे बच्चे ने कहा है दूल्हे वाला एग्जाम्पल, तो मैंने पहले कभी इसकी चर्चा की होगी। <clears throat> चलिए मेरे साथ साथ <clears throat> if parent holds its investments for sale, bracket में होली और partially, then <coughs> following chart is relevant. तो हम एक चार्ट के जरिए <clears throat> आपको ये बात डिस्कस कराने वाले हैं कि अगर हेल्ड फॉर सेल होगी तो क्या होगा। <clears throat> वैसे आपकी जानकारी के लिए जब आप हेल्ड फॉर सेल होते हैं तो नोट्स, Held for sale is covered by Ind AS 105. It requires reporting assets at. जब हम हेल्ड फॉर सेल करते हैं तो हम अपने पास इसको कितने पर रिपोर्ट करते हैं, ऐसा हमने सब्सिडरी में भी बताया था आपको। हाँ, एग्जाम्पल एक बच्चा बार-बार कह रहा दूल्हे का दिया था, वो मुझे याद नहीं है, पर हमने पॉइंट डिस्कस किया था। फटाफट से, वेरी गुड मोहित, मोहित ने ठीक आंसर दिया, वेरी गुड कार्तिक। इनको हम रखते हैं at fair value less cost to sell, F B less C T S, हम इनको इतने पे रखते हैं। ये वैसे आप जब पढ़ेंगे स्टैंडर्ड, कौन सा स्टैंडर्ड पढ़ेंगे, 105, तो वहाँ पर ये आपको बार-बार बताया भी जाएगा कि हमको इसको इस पर रखना होता है। अब हमने अगर इन्वेस्टमेंट को ही हेल्ड फॉर सेल कर दिया तो क्या करेंगे? <clears throat> तो मैं एक छोटा सा चार्ट बना रहा हूँ, investment in associate held for sale. अगर मान लो हमारे पास वो हेल्ड फॉर सेल है तो बताओ क्या होगा, <clears throat> फटाफट से बताओ। Show investments at FB less CTS. जो भी इन्वेस्टमेंट है उसको रखो। <clears throat> इसी के नीचे एक और बात लिखो, part not held for sale will be at, जो पार्ट हमारा हेल्ड फॉर सेल नहीं है वो किस पे जाएगा, equity method, it may be a small portion, it may be a small portion. <clears throat> और मैंने आपसे कहा लेटर इन्वेस्टमेंट सोल्ड, लेटर इन्वेस्टमेंट बिक गई, जो हेल्ड फॉर सेल थी वो बाद में हमने क्या कर दी, बेच दी, लेटर सोल्ड। जब लेटर सोल्ड कर दी तो फिर हमने कहा check closing balance of investment if it is still associate, continue using equity method. If <coughs> it is not associate anymore, then discontinue equity method, bring such investments at fair value of 109. आप उसे 109 के हिसाब से लेकर आए। <clears throat> Any gain or loss should be recorded in P and L. कोई गेन और लॉस है तो हमको वो रिकॉर्ड करना पड़ेगा। और later plan change now not held for sale, continue equity methods for all investments. <coughs> लिख करके मुझे बताएंगे, आप जब यहां पहुंच जाएंगे तो मुझे बताएंगे। What if investment is carried at value less than fair value at FV? हाँ तो फिर तो पीयूष लेस पे ही चलेगा, फिर कोई दिक्कत नहीं है। <clears throat> हट जाओ आगे से। हमारे पास इसके ऊपर कोई क्वेश्चन तो उपलब्ध नहीं है, <clears throat> लेकिन हाँ हम आपको बता सकते हैं एक एग्जाम्पल बना करके। लिख करके मुझे बताइए फटाफट से, मैं आपके इंतजार कर रहा हूं। <clears throat> बस खत्म होने ही वाला है अब बेटा, अब तो कुछ बचा नहीं है, अब मैं खड़ा हो जाता हूं। <clears throat> Example, parent holds investments in associates कितनी? 26% stake whose value in consolidated statements as per equity methods is rupees 10 lakh. <clears throat> फिर on 1/3/21 parent classifies 30% of such investments as held for sale. <clears throat> Whose <clears throat> fair value less CTS is rupees two lakh fifty thousand. On 31 March 21, <clears throat> fair value less CTS is rupees two lakh forty thousand, and if equity method is applied, value for all investments in associate will be rupees 11 lakhs. <coughs> On 30th June 21, entity sold. <coughs> Entity sold. Investments held for sale. Parent is still holding associates. Status of investor for associates. <clears throat> Equity value, equity method value for remainder investments is rupees <coughs> seven lakh forty thousand. <coughs> Investments were sold for rupees two lakh ninety thousand. ठीक है। <coughs> Case calculate value of investment on 31 March 21 and 30 June 21 along with gain loss on sale. मैं आपके साथ और भी केस करूँगा, लेकिन मैं धीरे-धीरे करूँगा। <clears throat> क्वेश्चन लिख लिया हो तो मुझे बताएँगे। हालाँकि ये क्वेश्चन कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, पर उस चार्ट को समझाने के लिए मुझे क्वेश्चन की सहायता लेनी पड़ रही है। <clears throat> मैं आपका इंतजार कर रहा हूँ। ऋषि, सौरभ, कर्णिका, मानव, नमन, शौर्या, काजल, सुमित, कार्तिक, रोहित, उत्सव। अभय ने कहा क्या ये इन्वेस्टमेंट में कभी आया है, ये हमारे एग्जाम में कभी आया? The answer is no. तो अभय या तो मुझे लिख कर दे दो कि हाँ ये एग्जाम में नहीं आ सकता है, maybe I am not saying कि ये क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, ये तो मैं बिल्कुल नहीं कह सकता। ये कॉन्सेप्ट एग्जाम में नहीं आएगा, आप मुझे लिख कर दे दो, मैं छुड़वा देता हूँ। अगर तुम ये मुझे लिख कर देते हो कि हाँ मैं जिम्मेवारी लेता हूँ सभी बच्चों की, तो मैं छुड़वा देता हूँ। नहीं छुड़ा सकते ना, चुपचाप करो यहाँ पर नालायक अभी सुबह सुबह डांट खा रहे हैं। मुझे ये बताओ, हमने अपने पास इन इन्वेस्टमेंट्स को 26% स्टेक को खरीदा, ये कितने पर रिकॉर्ड होनी चाहिए थी कायदे से मुझे आप ये बताओ। अगर आपसे मैं पूछूँ कि इसकी वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट बताओ तो इसकी वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट क्या होगी? सॉल्यूशन, मुझे ये बताओ, अगर मैं आपसे पूछूं कि हमारे पास इन्वेस्टमेंट्स <clears throat> ये परचेज जो कर रखी थी ना, ये इक्विटी मेथड, ये मान लो एक एक इक्कीस का है, तो मुझे ये बताओ वन वन ट्वेंटी वन को हम अपने पास बैलेंस शीट में जब दिखाएँगे तो ये इन्वेस्टमेंट्स को दिखाएँगे इन्वेस्टमेंट्स इन एसोसिएट्स। बताइए कितने रुपए की दिखाएँगे, प्लीज टेल मी। एक एक दो हजार इक्कीस को बताओ क्या होगी। <clears throat> आराम से सोचो। एक एक इक्कीस को तो मैंने कुछ चेंज ही नहीं कर रखा, मैंने तो कहा एक एक इक्कीस को तो सिर्फ यही है भाई, सिर्फ यही है, कुछ हेल्ड फॉर सेल ही नहीं है। और इक्विटी मेथड मैंने लगा के दे दिया आपको दस लाख रुपए। You should have no problem in this situation. Now please tell me, first March को हमने अपने पास क्लासिफाई कर दिया thirty percent of such investment. तो मुझे ये बताओ छब्बीस परसेंट का थर्टी परसेंट अगर मैं कर दूँ तो इतना पार्ट हेल्ड फॉर सेल है, हुज फेयर वैल्यू लेस सीटीएस इज दो लाख पचास हजार। वैसे क्या इस दिन आप बैलेंस शीट बनाने वाले हैं? क्या एक मार्च को आप बैलेंस शीट बनाने वाले हैं? एक मार्च को तो बनाने वाले नहीं बैलेंस शीट, अनलेस आपको मांगी जाए बैलेंस शीट तो तभी बनाओगे। इसका मतलब ये पॉइंट हमारे लिए बेकार हो गया। इकतीस मार्च पर आ जाओ, मैं अपने पास लिखूँगा investment in associates held for sale and other. Oh my God, इसका मतलब मैं अब लिखूँगा investment in associate held for sale and other. मुझे ये बताना जरा, आपके पास जो हेल्ड फॉर सेल है वो कितना पार्ट है? अगर मैं छब्बीस परसेंट का तीस परसेंट कर दूँ तो कितना पार्ट हेल्ड फॉर सेल है? Seven point eight percent held for sale है। मुझे ये बताओ जो हेल्ड फॉर सेल नहीं है वो कितना है? वो हो गया हमारे पास eighteen point two percent which is not held for sale. क्या ऐसा हो सकता है कि अट्ठारह पॉइंट दो परसेंट पे वो एसोसिएट का स्टेटस ही लूज कर जाए? क्या ऐसा हो सकता है कि मैं कहूँ साहब अट्ठारह पॉइंट दो परसेंट पे वो हमारी एसोसिएट ही नहीं है? तो मैंने आपसे कहा है आपको इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। क्या आपको मेरी बात समझ में आती है? अब पढ़िए उधर, मैंने कहा अगर इन्वेस्टमेंट हेल्ड फॉर सेल है तो उन्हें एफ बी लेस सीटीएस पर दिखाओ, Not held for sale को इक्विटी मेथड से दिखाओ, it may be a small portion, हमें इससे फर्क नहीं पड़ना चाहिए। क्या आपको मेरी बात यह समझ में आ गई कि मैं क्या कहने का प्रयास कर रहा हूं? क्या मुझे आपको पहली बात समझ में आ गई कि जब स्मॉल पोर्शन, सर मान लो भगवान ना करता, ये आप कहते हो 19% है और ये कर देते आप 7% है, तब भी क्या इक्विटी मेथड लगता? The answer is yes, ये इक्विटी मेथड लगता और ये फेयर वैल्यू लेस सीटीएस लगता। सर अगर ये 1% हो जाता, ये 25% हो जाता, क्या तब भी ऐसा होता? Now you tell me the answer. आपने 25% अपने पास रखी हुई है हेल्ड फॉर सेल, 1% आपके पास, तो क्या अभी भी 1% इक्विटी मेथड पे चलेगा? हां, क्योंकि आपके हेल्ड फॉर सेल होने के बावजूद आज के दिन में वो बिकी नहीं है इन्वेस्टमेंट, इसका मतलब आज भी आपके लिए वो एसोसिएट का दर्जा रखती है, आपने रखा हुआ है held for sale. You are understanding? मुझे ये बताओ, अब मैं यहां पर अपना जो एक्चुअल है वो लिख देता हूं, this is 7.8% and this is 18.2%। <clears throat> 31 मार्च को फेयर वैल्यू लेस सीटीएस 240 है, तो हम इसको 240 लिखेंगे। और मुझे बताओ आज ऑल इन्वेस्टमेंट का इक्विटी मेथड 11 लाख है, तो हमने तो अपने पास 70% रखी हुई है, तो इसका मतलब ये होना चाहिए 7,70,000। क्या आपको मेरी बात समझ में आ गई? क्योंकि आपने अपनी इन्वेस्टमेंट जो है <clears throat> जो रखी हुई है, आपने 30% रखी हुई थी सेल के लिए, तो इसका मतलब 70% पार्ट not for sale है, तो उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? 7,70,000, उसकी वैल्यू इतनी हो जाएगी। मुझे वैसे ये बता दो कि आप अपने पास <clears throat> इस कैटेगराइजेशन से जो अदर इक्विटी में लॉस डालोगे, फटाफट से बताओ कितने का लॉस डालोगे, क्योंकि आपने 11 लाख रुपए की रिकॉर्ड करनी थी, तो 11 लाख का 30% आपने 330 का रिकॉर्ड करना था, बट 240 का रिकॉर्ड किया, तो 90,000 का आपको लॉस रिकॉर्ड करना पड़ेगा, क्योंकि आपने अपने इन्वेस्टमेंट्स को इतने रुपए से रिड्यूस कर दिया। चल सकते हैं आगे, फटाफट से बताइए। निखिल कह रहे हैं मुझे समझ में नहीं आई। <clears throat> निखिल, 1 मार्च को हेल्ड फॉर सेल जब निकाला था तो 2.5 लाख था, पर 31 मार्च को जब आपने फेयर वैल्यू लेस सीटीएस देखी है तो 240 है। तो मैं तो आज की बैलेंस शीट बनाऊंगा ना, तो आज तो मैं अपने पास 240 लिखूंगा। मल्लिका पूछ रहे हैं सर ये 18.2% का क्या रेलेवेंस है? ये कोई रेलेवेंस नहीं है, ये मैं आपको ये बताना चाहता था that this portion may be less than 20%, still you will continue to apply equity method. Okay, अगर मान लीजिए मैं आपको ये ना बताना हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। <clears throat> चल सकते हैं आगे, फटाफट से बताओ। ये बताओ 90,000 कहां से आया, मैं भूल गया।
फटाफट से बताओ ये नब्बे हजार कहां से आया? <clears throat> कोई बता ही नहीं रहा है। स्नेहा कह रहे हैं नब्बे को छोड़ो, सात सत्तर भी समझ नहीं आया कहां से आया। हम्म, <clears throat> ये बताओ अगर मैं ये हेल्ड फॉर सेल ना करता तो मैं इन्वेस्टमेंट कितने की दिखाता? मैं ग्यारह लाख की दिखाता ना अपने पास, सारी की सारी इन्वेस्टमेंट कितने की दिखाता? ग्यारह लाख की दिखाता। <clears throat> ओके, अब मैंने अपने पास सत्तर परसेंट तो नॉट हेल्ड फॉर सेल है, वो तो यही दिखाई है, और थर्टी परसेंट मैंने टू फोर्टी की दिखाई है। दिखानी कितने की चाहिए थी? थ्री थर्टी की दिखानी चाहिए थी, थ्री थर्टी की दिखानी चाहिए थी। इसका मतलब मैंने अपने पास ड्यू टू इंड एस 105 मैंने कितने रुपए से अपने इन्वेस्टमेंट को डाउन कर दिया है? नब्बे हजार रुपए से डाउन कर दिया है, क्योंकि मेरी इंटेंशन टू सेल हो गई है और मैंने इक्विटी मेथड उस इन्वेस्टमेंट के पार्ट के लिए नहीं लगाया है। क्या आगे चल सकता हूं? मुझे फटाफट से बताइए, जल्दी से कहिए, क्या मैं आगे चल सकता हूं? <clears throat> तुषार ने कहा हां, उत्सव हां, राशि, ऋषि, भोला, काजल। चलो जी आगे चलते हैं। तीस जून को क्या हुआ? फटाफट से बताओ, तीस जून दो हज़ार इक्कीस को क्या हुआ? कह रहा तीस जून को ये इन्वेस्टमेंट बिक गई है, ये इन्वेस्टमेंट बिक गई है। <clears throat> विशाल फिर पूछ रहे हैं नब्बे हजार कहां से आया? विशाल देखो दोस्त, आगे पीछे होने से हमारा फ्लो टूटता है। जब सब पूछ रहा था तब आप बताते नहीं, बाद में जब बोलते हैं तो सारी क्लास को दिक्कत होती है। इक्विटी मेथड लगाते विशाल तो तुम ग्यारह लाख की इन्वेस्टमेंट यहां लिखते। मैंने इक्विटी मेथड जो लगाया सिर्फ सत्तर परसेंट पार्ट के लिए लगाया है। This is seventy percent part, okay. तो यानी ग्यारह लाख का सेवेंटी परसेंट सेवन सेवेंटी, और जो थर्टी परसेंट पार्ट था मैंने वो थ्री थर्टी की जगह टू फोर्टी लिखा है, इसलिए नब्बे हजार का लॉस आ रहा है। अब आगे चलूं? <clears throat> क्या अब आगे चल सकते हैं? शौर्य ने कहा ओके, विशाल ओके। और चलिए मेरी बात सुनिए, तीस जून को हमने इन्वेस्टमेंट्स को बेच दिया, सोल्ड कर दिया। Parent is still holding status of investor for associate. क्या अभी भी वो एसोसिएट मानी जा रही है? The answer is yes. मैंने आपसे कह दिया कि मैंने क्वेश्चन में कह दिया, मैंने कहा साहब अठारह पॉइंट दो परसेंट को भी एसोसिएट ही मानना, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। मुझे ये बताओ, अब मैं अपने पास जब लिखूंगा तो मैं क्या लिखूंगा? Still investment in associates. वैसे ये बताओ अब आप कितना परसेंट होल्ड कर रहे हो? सिर्फ अठारह पॉइंट दो परसेंट ही होल्ड कर रहे हो, यही है, बाकी तो बिक ही गया आपके पास। और वो कहता है equity method for the remainder investment जो बची हुई है वो कितने का है? इसका इक्विटी मेथड से वैल्यू है सेवन फोर्टी।
इसकी वैल्यू है 740। एनी प्रॉब्लम? इसका मतलब ये 740 रुपीस की मेरे पास आ जाएगी। और मुझे ये बता दीजिए, जो इन्वेस्टमेंट बिक गई है 2,90,000 रुपए की, उसका प्रॉफिट एंड लॉस आप अकॉर्डिंगली ऑन सेल बता दो कितने का है। भाई जो 240 की इन्वेस्टमेंट थी 290 की बिक गई है, तो हमारा 50,000 रुपए का गेन हो गया होगा, गेन ऑन सेल, यानी 50,000 रुपीस का मेरे को गेन ऑन सेल हो गया होगा। क्या ये जो मैंने केस बनाया, इधर के बाद बताओ मैंने कौन सा वाला केस का एग्जांपल दिया ये ये वाला तो मैंने समझा दिया, अब कौन सा वाला दिया है? मैंने कहा सेल होने के बाद चेक करो क्या अभी भी वो एसोसिएट है। अगर वो एसोसिएट है तो आप इक्विटी मेथड कंटिन्यू करते रहो। यही किया मैंने और कुछ नहीं। अनमोल कह रहा पचास हजार कहां से आया? बेटा हमने अपनी इन्वेस्टमेंट को बेचा है 290 का, जिनको आपने बुक्स में कैरी कर रखा है 240 का, तो आपको पचास हजार रुपए का गेन हो गया। हाँ निखिल, ये लॉस है, this is loss, नब्बे हजार का लॉस है ये। <clears throat> ठीक है निखिल, मुझे ये बताओ, मैं इस क्वेश्चन को चेंज करना चाहता हूं। हाँ, सब डेट्स पर बैलेंस शीट बनी, एक्सेप्ट करने का पूछ रहे हैं सर आपने, ये मैंने ना अपना क्वार्टर एंड बोल दिया, ये ईयर एंड बोल दिया, ये क्वार्टर एंड बोल दिया, ए, एक March was not nothing any date, इसलिए मैंने उसको इग्नोर नहीं किया है। हाँ सुमृत, अभी एसोसिएट को चेक करने के लिए मैंने कहा 20% देखते हैं, पर अगर आपको कह दिया जाए कि 18% पर भी एसोसिएट है तो आप उसको एसोसिएट मानेंगे। Okay Sumrit, I want to change this question, <clears throat> तो मुझे फटाफट से बताइए, मैं इसका प्रिंट आउट लेकर के चेंज कर देता हूं। <clears throat> हाँ शुभम, शुभम ये आपको वैसे अगर पूछे, थ्योरी में पूछे तो आपको पता होना चाहिए कि मैं हाँ ये कॉन्सेप्ट क्या था। We can't say कि एग्जाम में वो थ्योरी में किस कंटेक्स्ट में पूछ सकता है, और है ये थ्योरी का, मैंने इसे प्रैक्टिकल की शेप दी है। मैंने कहा एंटिटी सोल्ड और मैंने कहा parent is not holding, status of parent is not holding status of investor for associates, और यहां पर आप अपने पास लिख दो फेयर वैल्यू, अब इक्विटी मेथड नहीं बोल रहा, fair value of remainder investment या रिमेनिंग इन्वेस्टमेंट्स is rupees आठ लाख। लो साहब, मैंने अब अपने क्वेश्चन को चेंज कर दिया। हाँ दीपांशु कह रहा अब हम कैसे चेंज करें, तो दीपांशु देखो मेरी बात सुनना ध्यान से। <clears throat> दीपांशु ने बड़ी अच्छी बात करी है कि सर आपने तो उठाया और अंगूठा लगा दिया, आपका तो काम हो गया, हमारा कैसे काम होगा। दीपांशु भावनाओं को समझो, ये चार्ट समझा रहा हूं आपको मैं, मैंने अपने पास इस एग्जाम्पल की सहायता से चार्ट समझा रहा हूं। एग्जाम्पल इज नॉट इंपॉर्टेंट। अगर तुम मेरी बात समझ करके ये चार्ट समझ जाओ तो मे-, मेरा काम हो जाता है और आपका भी हो जाता है। ओके, स्टिल आपको लगता है कि नहीं बड़ा रेलेवेंट पॉइंट है तो इसका प्रिंट आउट मिलेगा, उतनी जगह छोड़ देना, बाद में क्लास खत्म होने के बाद डाउनलोड करके आप उसको अपने हिसाब से लिख लेना। ओके दीपांशु, <clears throat> तो मुझे ये बताओ, मैंने कहा कि अगर मान लीजिए अब ये मेरे पास एसोसिएट का स्टेटस नहीं रहता तो क्या होगा? तो बताओ इसके अंदर कौन सा चेंज आ रहा है? सिर्फ 30 जून का ही चेंज आ रहा है ना। 30 जून के ऊपर आप आंसर देंगे, बाकी में तो दिक्कत नहीं है। फटाफट से रिया कह रहे हैं फिर से आप बताना आपने कहां कहां चेंज किया है। मैंने ये लाइन चेंज की है, सिर्फ ये लाइन, सिर्फ मैंने ये लाइन चेंज की है। मैंने ये लिख दिया है कि पेरेंट के लिए अब वो एसोसिएट नहीं है, और मैंने लिख दिया है कि अब उनकी फेयर वैल्यू 8 लाख रुपए है। बाकी मैंने सब कुछ वही लिखा है। उधर आ जाइए, पहले नोट्स पढ़ते हैं कि हमारा कॉन्सेप्ट क्या कहता है। If it is not associate any more, अगर वो एसोसिएट का स्टेटस लूज कर जाते हो, देन डिसकंटिन्यू इक्विटी मेथड। बिल्कुल लॉजिकल है, जब एसोसिएट ही नहीं है अब तुम क्यों इक्विटी मेथड लगा रहे हो भाई? अच्छा, जब तुमने हेल्ड फॉर सेल किया था तब डिसकंटिन्यू करना है क्या? जब खाली हेल्ड फॉर सेल है तो तब डिसकंटिन्यू नहीं करना, लेकिन जब बिक गया और अब आपकी एसोसिएट ही नहीं बची, अब आप उसे इक्विटी मेथड पर नहीं ला सकते। अब आपको उसे किस पर लाना होगा? अब आपको इंड एस 109 की फेयर वैल्यू पर लाना होगा और उसका डिफरेंस पी एंड एल में डालना होगा। अब मुझे फटाफट से ये बता दो, 30 जून 2021 को मैं यहां लिखूंगा इन्वेस्टमेंट्स नॉट इन एसोसिएट्स, बस इन्वेस्टमेंट्स। मुझे ये बताओ कितने रुपए की इन्वेस्टमेंट्स दिखाऊंगा, फटाफट से बताओ। <clears throat> विशाल, मुझे सच में अभी तक बिल्कुल याद नहीं आया कि दूल्हे का मैंने क्या एग्जांपल, इसमें दूल्हा आ कहां से रहा है, मेरे को तो अभी तक यही समझ में नहीं आ रही। <clears throat> दिस इज इक्वल टू 8 लैक्स, ये 8 लाख आएगा। क्या ये फेयर वैल्यू है? The answer is yes, this is fair value. वैसे एक बात बताओ, जब आप इसे फेयर वैल्यू पर लिखोगे, instead of writing at equity method fair value पर लिखोगे, तो एनी रिजल्टेंट डिफरेंस, अगर कोई लेजर में डिफरेंस आता है तो डिफरेंस कहां जाएगा? मेरे को समझ नहीं आ रही। आप उसे इक्विटी मेथड पे अच्छा भला चला रहे थे, अब आप उठा के फेयर वैल्यू ले आए हैं, तो क्या करें? इसका मतलब वो कहां जाएगा? वो पी एंड एल में जाएगा। This will go to P and L account. तो आई होप आप अपने पास resultant difference will be transfer to P and L.
और सेल का प्रॉफिट तो अभी भी जो है, सेल का जो गेन है पचास हजार रुपए का, वो तो अभी भी कहां जाएगा? इन पी एंड एल। जो सेल पर हुआ था वो भी हमारे पास चला जाएगा। <clears throat> अच्छा हाँ, चलो ठीक है भाई, बच्चे ने लिखकर बहुत मेहनत से भेजा है दूल्हे वाला एग्जाम्पल, पर चलो ठीक है उसको छोड़ो, ऐसी की तैसी करा गया एग्जाम्पल। मुझे समझ में अभी भी नहीं आया कि उसका हेल्ड फॉर सेल से क्या मतलब हुआ। दूल्हा के बिकने के लिए तैयार होता है क्या? नालायक। <clears throat> कैसी अजीब बातें करते हैं बच्चे। चलो वापस आते हैं, <clears throat> इधर चलते हैं वापस। अच्छा, अगर मान लो हम अपना लेटर ऑन प्लान चेंज कर दें तो क्या होगा? फटाफट से बताओ। लेटर ऑन अगर हम प्लान चेंज कर दें और कहें नहीं नहीं हमने तो बेचना ही नहीं है, तो कोई दिक्कत नहीं है। जिन्हें आपने लिखा था फेयर वैल्यू लेस सीटीएस, उन्हें वापस किस पर ले आओगे? इक्विटी मेथड डिफरेंस कहां डाल दोगे? पी एंड एल में डाल दोगे। अब आप कहेंगे सर ये तो बड़ा अच्छा तरीका है पी एंड एल को ऊपर नीचे करने का, हेल्ड फॉर सेल करो, प्रॉफिट की वैल्यू बदल जाएगी उसके अंदर। तो there are some conditions given in Ind AS 105 which must be satisfied for classifying anything as held for sale. Okay, it is not simply saying कि मेरे को लग रहा है हेल्ड फॉर सेल तो हेल्ड फॉर सेल हो गया। There are number of conditions which must be satisfied. ठीक है ना। <clears throat> मल्लिका, हमने ये बोला है कि आप अपने पास वैसे ये इन्वेस्टमेंट ना, मैंने डाटा दिया नहीं कि वैसे इन्वेस्टमेंट अगर इक्विटी मेथड पे आती तो शायद मैंने डाटा रब कर दिया 770 का होता, पर आपने उठाकर 8 लाख लिख दिया तो 30,000 का जो डिफरेंस है वो पी एंड एल में जाएगा। ये पॉइंट था वो, ठीक है, कि जो आपके पास यहां पर जो इक्विटी मेथड की वैल्यू आनी थी, जब आप उसको उठा करके फेयर वैल्यू पर लाओगे तो उसमें डिफरेंस आएगा, वो डिफरेंस पी एंड एल में चला जाएगा। तो मेरे ख्याल से <clears throat> ये एक थ्योरी पॉइंट था, बट आपको हमने प्रैक्टिकल के साथ जोड़कर बता दिया, और मुझे नहीं लगता कि मैं तीसरे वाले का कोई एग्जांपल कराऊं, तो हमने अपनी बात को समाप्त कर दिया। आप, मुझे उम्मीद है आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी।